हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल fizixium पर। और मैं आज लेकर के आऊँ Arihant के सेकेंड चैप्टर का कंप्लीट ऑब्जेक्टिव सॉल्यूशन, है ना। तो जैसा कि पिछला चैप्टर खत्म हुआ है और आपको पसंद आया होगा, उम्मीद तो यही करते हैं। और पीडीएफ वगैरह जो है ना, इस जो भी चल रहा है ना, उसका कंप्लीट पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड करके अपना नोट बना सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दें। ओके, स्टार्ट करते हैं सेकेंड चैप्टर का। और उम्मीद करते हैं आपको वो जो पहले वाला माइंड मैप है दोनों का दोनों पसंद आया और आपने पूरा का पूरा नोट डाउन ढंग से किया होगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, है ना। पेन और कॉपी साथ में, है ना, जब मैं क्वेश्चंस लिख रहा हूँ कोशिश करें कि आप मेरे साथ में सॉल्व करें, है ना, तो इससे आपको बेनिफिट होगा और क्या ही बोले, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कहानी यूँ है कि ELECTRIC POTENTIAL का यूनिट पूछ रहा है ये। तो एक दो चीज़ हमको पता है कि जो हम लोगों ने, हमें पता है वोल्टेज का वैल्यू क्या होता है, जो पोटेंशियल के बराबर वो होता है पोटेंशियल एनर्जी बाय चार्ज, ये पढ़े थे, है ना। तो भी जो होता है ELECTRIC POTENTIAL होता है पोटेंशियल एनर्जी बाय चार्ज। तो ये तो एनर्जी का तो जूल होता है, पढ़े ना हम लोग। और यहाँ से हो गया चार्ज के लिए कूलम्ब, है ना, तो ये होता है। तो साफ दिख रहा है कि joule per coulomb is the correct answer. अगर इसमें पूछ लिया डायमेंशन पूछ लिया, है ना, या फिर जूल को नहीं लिख करके ऐसे भी लिख सकता है कि न्यूटन इंटू मीटर। जूल क्या होता है, वर्क, वर्क के लिए फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ से न्यूटन मीटर और पर कूलम, ऐसा भी लिख सकता है कुछ लोग। डायमेंशन अगर पूछ लिया तो न्यूटन के लिए हमको पता है कि M L T minus two होता है, मीटर के लिए हम लोग एल यूज कर लेंगे, और कूलम के लिए हम लोग ए टी का यूज कर सकते हैं। तो क्या बनेगा, M L T minus three L, sorry L का स्क्वायर, और यहाँ से होगा ए इनवर्स, है ना, ऐसा कुछ बन जाएगा। तो ये हो गया हमारा डायमेंशन। कोई सवाल? तो ये, ये सब भी सवाल इसके पैरेलल में आ सकते हैं जिसको कि हमने डील कर लिया हुआ है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला question. A charge Q is placed at the origin, है ना, एक चार्ज क्यू को ओरिजिन पर प्लेस किया गया है, है ना। सपोज कर लेते हैं यही है हमारा ओरिजिन, है ना। यहाँ पर हमने एक चार्ज को प्लेस किया है ना, इसके ओरिजिन पर, यहाँ पर हमने एक चार्ज को क्यू को प्लेस कर दिया ओरिजिन पर। The electric potential due to this charge at given point in the space is V. आ, ये अगर हम कह दें कि ये हमारा थ्री डी स्पेस है, है ना, एज्यूम कर लेते हैं, ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ये हमारा वाई एक्सिस हो गया और ये हमारा जी एक्सिस हो गया। तो अगर हम बोलें कि इसका स्पेस का मतलब क्या है, तो अगर हम कहीं इस जगह पे बात करें ना, इस जगह पे, तो ये जबकि इसका आर वेक्टर हो जाएगा, है ना। इस आर वेक्टर पोजीशन पे इसका पोटेंशियल भी दिया हुआ है, बात समझ में आया। इस आर जगह पे पोटेंशियल कितना दिया, भी। तो I think we का वैल्यू तो तुम लोग जानते होगे ना, तो क्या हो जाता है के क्यू बाय आर, ये हमें पता है।
अब क्या कह रहा है कि the work done by the external force in bringing another charge Q from infinity up to the point is what. यानी कि वर्क पूछ रहा है, क्या पूछा इसने, वर्क। मान लेते हैं एक चार्ज को यहाँ से उठाए इन्फिनिटी से, उसको उठा करके यहाँ से यहाँ तक लेके आए हैं, किसको हमने, क्यू को लेके आए हैं, तो कितना वर्क करना पड़ेगा। हम लोगों को पता है कि जो वर्क होता है वो work done by system, work done by internal forces जो होते हैं वो negative of change in potential energy होता है, ये तो हमको पता है। या फिर अगर हम बोलें work done by external agent है ना, वर्क डन बाय एक्सटर्नल है ना एजेंट या फोर्स, वो हो जाएगा चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। फिर समझना, ये वर्क डन बाय बोला कि एक चार्ज खुद से कितना ने दूसरे के ऊपर फोर्स लगा, जैसे सपोज करें यही ये चार्ज ने कितना वर्क किया, तो वहां पर होगा निगेटिव ऑफ पोटेंशियल एनर्जी। लेकिन अगर मैं बोलूंगा कि work done by external force, या लिखा भी है work done by external force, तो हो जाएगा चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। सोच के इधर से फोर्स लगा, कोई उल्टा फोर्स लगा, that's negative, that's why negative है ना, came from, is that okay. तो क्या लिखेंगे, you final minus में you initial. तो you finally कहाँ पहुंचा है, देखो तो you are position में पहुंचा है, और शुरुआत में कहाँ था, इन्फिनिटी पर था, और हम लोग जानते हैं कि इन्फिनिटी का पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, जीरो। इन्फिनिटी का पोटेंशियल क्या मिलता है, ये तो जीरो हो गया। और you at are position पे क्या हो जाएगा, क्यू भी, ये हो जाएगा वर्क, तो आ गया हमारे पास बी क्यू। समझ में आया वर्क पोटेंशियल एनर्जी। अभी ना पीछे देखे ये वाला सवाल में कि पोटेंशियल एनर्जी जो होता है वो क्या होता है, we into Q. अब इसको बनाने का एक और मेथड हो सकता है, अगर बात समझ में आ जाए तो अच्छी बात है। अगर मैं कह दूं ये क्यू है और आर डिस्टेंस पर हमने क्यू चार्ज रखा हुआ है, तो इसका पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा, तो बोलेंगे के पहला चार्ज क्यू, दूसरा चार्ज क्यू बाय आर। जबकि potential due to this charge, अगर मैं कहूँगा potential due to this charge is what, K Q by R. तो साफ दिख रहा है कि you bye we जो आ रहा है, you bye जो भी आ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ क्यू बच रहा है क्या, तो यहाँ से यू का वैल्यू क्या आ रहा है, वी क्यू। हमें ऐसे भी याद रखना चाहिए, जैसे पसंद आए वैसे याद रखो, छोटी छोटी चीज़ें हम कर दे रहे हैं यहाँ पर, बाकी समझ में आ गया होगा ये सवाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, if 100 joule of work has to be done in moving an electric charge of 4 coulomb from a place where potential is minus ten volt to another place where voltage is V, find the V. कहना क्या चाह रहे हैं फिर समझो कि अगर मैं कहूं कि एक पॉइंट है हमारे पास ए, एक पॉइंट है बी, समझ में आया, एक पॉइंट है ए, एक पॉइंट है बी, ठीक है। 100 जूल का काम किया जा रहा है, क्यों? क्योंकि हमने 4 कूलम्ब के चार्ज को यहाँ से, यहाँ से उठा करके 4 कूलम्ब के चार्ज को यहाँ पर रख दिया हुआ है। किसको हमने प्लस में 4 कूलम्ब के चार्ज को रखा है। तो कह रहे कि 100 जूल का काम हुआ था, हमको तो वर्क पता है ना क्या होता है, चेंज इन पोटेंशियल बराबर, तो चेंज क्या हो जाएगा, फाइनली कहाँ भेजें, यू बी पर, शुरुआत में कहाँ था, ए पर, है ना। तो यू का मतलब क्या हो जाएगा, क्यू भी बी माइनस में क्यू भी ए हो जाएगा, यू का वैल्यू क्यू भी होता है। तो ए पर जो वोल्टेज होगा उसको 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, समझ में? बी पर जो वोल्टेज है उसको चार्ज से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ से क्यू वी बी माइनस में वी ए हो गया, सीधी सीधी बात है। और वर्क देकर रखा है इसने 100, तो समझ में आ गया होगा 100 इक्वल टू चार्ज क्यू का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ से लिखा हुआ है 4 कूलम, तो 4 वी बी का वैल्यू कितना है, देखो ध्यान से कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, where minus ten volt to V, यानी कि यहाँ पर ए पर वोल्टेज दिख रहा है माइनस में 10 वोल्ट, अब बी पर है वोल्टेज भी, तो यानी कि V B minus V A, तो भी माइनस ऑफ माइनस में 10। क्या समझ में आया? तो क्या बचा, 4 टाइम्स ऑफ भी प्लस में 10 इक्वल टू 100। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो 25 माइनस में 10 इक्वल टू भी, अब V is getting as 15 volt answer, D is correct answer. समझ में आ गया? कहना क्या चाह रहा था, एक चार्ज को हमने ए से बी तक उठा करके किया। अच्छा, मैंने एक चीज़ और नोटिस किया है कि मैं इधर से इधर दिखाता हूँ, वहां पर उधर दिखता है, तो थोड़ा सा इसको मेरे लिए यही ठीक है। तो मैं कैसे दिखाऊं, ऐसे, मैं ऐसे दिखाऊंगा तो उसमें उल्टा चलता है, वो ऐसे दिखा देता है ना स्क्रीन पर। चलो ठीक है, ओके। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर लोगे इन, इन चीज़ों से, ठीक है, कि हम ही उल्टा हो जाए, नहीं हम ठीक ही है, है ना। हमको दिख रहा है ए से बी, है ना, हमने एक चार्ज को ऐसे ऐसे, हम ऐसे दिखा दें, चलो ठीक है, हम दिखाते हैं ए से बी ऐसे ऐसे। तो बी पोजीशन में वोल्टेज भी है, यहाँ पर माइनस में 10 है, तो यहाँ से यहाँ तक लेके जाने में कितना काम किया है इसने, 100 जूल, ठीक है। और जो चार्ज लेके गया तो वो 4 कूलम हो गया, तो वर्क होता है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, और हमने उसको सॉल्व कर लिया। समझ में आया बात? The ELECTRIC POTENTIAL due to point is इतना एट अ डिस्टेंस is what. तो ये तो बहुत ईजी सवाल था, हमें पता है, अभी तुरंत हमने फॉर्मूले डिराइव भी किए हैं पोटेंशियल, है ना। क्या सीखा हमने, ELECTRIC POTENTIAL due to a point charge, point charge Q is क्या होता है, V equal to K Q by R, ये ना पढ़े थे। तो ये पूछ रहा है और कुछ पूछ नहीं रहा। तो के का वैल्यू हमको ऑलरेडी पता है, के का वैल्यू कितना होता है, nine into ten raise to the power nine. Charge देके रखा है 3 नैनो कूलम्ब, तो 3 नैनो की जगह पर माइनस में 9 लिख देंगे, के क्यू हो गया। अब बाय डिस्टेंस लिखा है 9 सेंटी, यानी कि 9 into ten raise to power minus में 2, है ना। 9 सेंटी मतलब माइनस टू या नाइन बाई हंड्रेड, जैसा आपको पसंद है, मैं तो कहूँगा ऐसे यूज करें, है ना। समझ में आ गया यहाँ तक। तो अगर मैं इस 9 को 9 से काट दे तो क्या बचेगा, <laughs> अच्छा ये भी तो गया ना, तो क्या बचा, 3 इंटू ऊपर में 100 है ना, 2 हो जाएगा, 300 volt. That's your answer, C is correct answer. बहुत ईजी सवाल था, इसके ऊपर तो ज़्यादा डिस्कस करने से कोई फायदा है नहीं। हम फिफ्थ नंबर पर बात कर सकते हैं यहाँ से।
The metallic hollow spherical surface, समझना बात को, पहला वर्ड तो यहाँ पर यूज कर लिया, बहुत मेरे लिए खुशी की बात है, मेटालिक हॉलो स्फीयर है, ठीक है। तो सारा ही चार्ज जो होगा इस स्फीयर के सरफेस पर आ जाएगा, हमें ये समझ में आना चाहिए। सारा ही चार्ज कहाँ होगा, इसके सरफेस पर होगा। और कहा है कि ये जिसका रेडियस दिया है फाइव सेंटीमीटर का, इसका रेडियस कितना दिया हुआ है, फाइव सेंटीमीटर, इसका रेडियस जो दिया है ये फाइव सेंटीमीटर दिया हुआ है। और इसके सरफेस का जो वोल्टेज है वो टेन वोल्ट है। बात समझ में आया? अच्छा, मैं अगर इस कह रहा है कि सेंटर पर वोल्टेज, तो ये एक बात बताओ कि जब ये हॉलो है तो अंदर में तो चार्ज होगा नहीं, अंदर में अगर चार्ज नहीं होगा तो अंदर में क्या लिखेंगे यहाँ पर से, इलेक्ट्रिक फील्ड इस वाले हिस्से में अंदर में जब चार्ज नहीं है तो अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो। तो अंदर में हो गया electric field equal to zero. और अगर अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो तो सरफेस से लेकर के अंदर में हर एक पॉइंट पर हर जगह पर वोल्टेज सेम होगा। तो मैं तो यही जानता हूँ ना कि अंदर में हर जगह वोल्टेज सेम, सेम होगा। यहाँ पर भी टेन वोल्ट, यहाँ पर भी टेन वोल्ट, सरफेस पर भी टेन वोल्ट। तो आंसर हो गया the potential at the centre is ten volt. जब पूछेगा इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर में तो जीरो, इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड कितना हो गया, ये हमको पता है जीरो हो गया। अच्छा, इस सवाल में थोड़ा सा एक चीज़ अगर हम पूछ दें कि बताओ, अगर हमको पता है वोल्टेज है ना, मेटालिक हॉलो स्फीयर का वोल्टेज तो मेरे को पता है, तो V का वैल्यू क्या होता है, के क्यू बाई कैपिटल आर होता है। और वोल्टेज हमको पता है कितना दिया टेन, के का वैल्यू हमको पता है ये नाइन होता है, चार्ज और रेडियस भी पता है हमको पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो फाइव इंटू माइनस में टू। तो मैं ये भी तो पता कर सकता हूँ इसके सरफेस पर कितना चार्ज है। बात समझ में आया? तो यहाँ से कितना आ जाएगा फिफ्टी इंटू टेन माइनस में two by nine into ten raise power nine equal to Q. अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसके सरफेस पर जो चार्ज है वो हमको पता चल जाएगा। समझ आया? ये एडिशनल चीज था, हम आगे बढ़ सकते हैं यहाँ से। अच्छा, एक दो चीज और हमको पता है इसके बारे में कि, आ, जो पोटेंशियल का ग्राफ कैसा बनेगा, इसमें पोटेंशियल का ग्राफ कैसे बनेगा, अंदर में हर जगह सेम है ना। वोल्टेज का ग्राफ कैसे बनाते हैं हम लोग, इसमें हर जगह पोटेंशियल सेम सरफेस तक, और फिर वन बाय are से ये घट जाता है वोल्टेज, है ना, ऐसा कुछ ग्राफ बन जाता है, है ना। ये सब हमें पता होना चाहिए। ये we are curve है पोटेंशियल और आर के साथ में बना हुआ। चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। The potential of the large liquid drop, अब इसको थोड़ा अच्छे समझना, यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है, कहना क्या चाह रहे हैं इसमें समझना है बातों को। The potential of the large liquid drop when eight liquid drops are combined to twenty volt. दो तीन चीजें हैं यहाँ पर, ये समझना है। मान लेते हैं कि मेरे पास एक ड्रॉप ये रहा, दूसरा ड्रॉप ये रहा, है ना, तीसरा ड्रॉप ये रहा, ऐसे करके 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 हमारे पास एट ड्रॉप्स हैं। कितने ड्रॉप्स हैं? एट ड्रॉप्स हैं। तो सबका रेडियस आइडेंटिकल है, एज्यूम कर लेते हैं आर है, ठीक है, सबका रेडियस आर है। और इन सबसे मिला करके हमने एक बड़ा स्फीयर बनाया जिसका रेडियस हम बोलते हैं कैपिटल आर है। बात समझ में आया? दो तीन चीजें हैं, एज्यूम कर लेते हैं इसका चार्ज जो होगा सब पे कुछ चार्ज है, सबका चार्ज है क्यू, इस पर भी चार्ज है क्यू और इस पर चार्ज है कैपिटल क्यू। अच्छा एक बात बताओ, इसका चार्ज होगा कितना? बेसिकली एट क्यू होगा क्या? क्योंकि सबका चार्ज ही ना मिलकर के ये बना है, तो जो कैपिटल क्यू होगा वो तो एट क्यू होगा। और एक और बात बताओ, इसका वॉल्यूम जितना पहले था, इसे तो क्लास में खूब पढ़े थे, मिल करके बड़ा बना दे तो दोनों का वॉल्यूम सेम हो जाएगा क्या? तो हम एक बात तो कह सकते हैं कि वॉल्यूम जो है पहला बात हमारा कांस्टेंट होने वाला है, यानी कि ये आठों मिलकर जितना जोर से आवाज करेगा उतना ही जोर से आवाज ये बड़ा वाला भी करेगा। वॉल्यूम मतलब आवाज नहीं ना होता है, <laughs> चलो ठीक है, वॉल्यूम ओके, अच्छा होता है, चल नहीं होता, झगड़ा मत करो। Okay, eight times of four by three pi R का क्यूब, इस आठों का वॉल्यूम हो जाएगा, इक्वल टू इस वाले क्या हो जाएगा, four by three pi into capital R का क्यूब। सिंपल है, क्योंकि वॉल्यूम का फॉर्मूला पता है हमें, यही होता है। तो यहाँ से देखो एट आर का cube is equal to capital R का क्यूब हो गया है ना, तो ये क्यूब इधर भी चढ़ा देंगे है ना, तो क्या इसको अच्छे से लिखते हैं क्या, टू का क्यूब are का क्यूब इक्वल टू आर का क्यूब, तो आर इक्वल टू साफ दिख रहा है क्या, टू are का whole cube equal to R का क्यूब, आर का वैल्यू दिख रहा है टू आर, यानी कि रेडियस बेसिकली डबल हो गया। रेडियस क्या होता है, कितना हो गया, डबल। अब समझना बात को, कह रहा है कि कंबाइंड इज ट्वेंटी वोल्ट है ना, द पोटेंशियल ऑफ द, जो, जो इसका वोल्टेज बना है, इसका वोल्टेज हमको दिख रहा है ट्वेंटी वोल्ट दिख रहा है, तो कह रहा है इसका वोल्टेज भी, भी होगा बेसिकली, है ना। समझ में आ रहा है बात, इसका वोल्टेज है ट्वेंटी वोल्ट। अब एक दो बात और बताओ इस पूरे कहानी में, क्योंकि हमको पता है इस वाले का वोल्टेज भी बराबर, तो ट्वेंटी बराबर क्या हो जाएगा के, इसका चार्ज साफ साफ दिख रहा है एट क्यू, और बाय रेडियस दिख रहा है कैपिटल आर, है ना, यहाँ से ये दिख रहा है बिग ड्रॉप के लिए, क्या है ये, बिग ड्रॉप के लिए। और अगर हम स्मॉलर ड्रॉप के लिए बात करेंगे तो क्या लिखेंगे, इसका वोल्टेज भी, उसका चार्ज क्यू और बाय इसका रेडियस आर, ऐसे कुछ लिख देंगे। तो यहाँ से क्या आ रहा है देखो तो ट्वेंटी इक्वल टू के एट क्यू, अब कैपिटल आर के बेसिस जगह पे तो टू आर लिख देंगे, तो ये तो कट गया फोर टाइम्स में, अब फोर से ये फाइव टाइम्स में कट गया, तो बेसिकली के क्यू बाय आर बेसिकली किसके बराबर आ गया, पाँच के बराबर, यानी कि भी किसके बराबर हो गया, फाइव वोल्ट के बराबर। ठीक है, तो क्या आंसर बेसिकली कहना यहाँ दो चीज़ था, चार्ज भी आठों मिल करके बड़े वाले ऐसा मिला और साथ ही साथ वॉल्यूम भी मैच कर गया, और हमने सीधा सीधी लगा दिया बड़े वाले ड्रॉप को चार्ज दिखा हमको एट क्यू, जिसका वैल्यू हो जाता है के क्यू बाय आर, हमने उस तरह सॉल्व कर लिया। समझ में आ गया? नहीं समझ में आया थोड़ा सा रिवाइंड करो पीछे, समझ आयो ने और ओके, The potential of the electric dipole where is with, हमको पता है कि आ, अच्छा हमको तुम लोग को पता है डायपोल है पी वेक्टर, इसके कारण कहीं पर भी, है ना, नहीं पता है तो पता कर लो, ये पता होना चाहिए थीटा पर। यहाँ पर अगर इसका डायपोल पी वेक्टर है तो यहाँ पर वोल्टेज जो होता है वो भी का वैल्यू होता है K P cos theta by R का स्क्वायर, ये हमें पता होना चाहिए। ये पोटेंशियल ड्यू टू डायपोल होता है, पोटेंशियल ड्यू टू डायपोल होता है। अगर बोर्ड्स है ना, क्या बोलते हैं इसको, डिस्क्रिप्टिव होते या फिर कस तो सब्जेक्टिव होता तो ये फॉर्मूला प्रूफ करने आ जाता है ना। अभी तो हमें याद ही रखना है। तो साहब अब इसका आंसर तो कुछ दिख नहीं रहा ना, सीधा साफ साफ कह दोगे कि वन बाई आर स्क्वायर से प्रोपोर्शनल, नीचे में दिख रहा है ना आर स्क्वायर, तो वो हो गया हमारा आंसर, है ना। और एक दो चीज़ हमें ये पता होना चाहिए कि भी एट इक्वेटर क्या हो जाएगा जीरो, और भी एट एक्सिस क्या हो जाएगा, एक्सिस पर इस साइड में के पी बाय आर का स्क्वायर, और भी समझ में नहीं आया बात, अगर ये डायपोल है इसके सीधे में यहाँ पर हो जाएगा के पी बाय आर स्क्वायर, यही डायपोल के पीछे में कितना हो जाएगा, तब देखो थीटा का वैल्यू यहाँ पर जीरो डिग्री है, लेकिन अगर हम यहाँ बात करें तो थीटा कितना हो गया वन एट्टी डिग्री, तो पोटेंशियल यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस में के पी बाय आर का स्क्वायर। कोई दिक्कत है? ये दो तीन चीज हमें पता होना चाहिए। आगे बढ़े, okay. The potential in the equatorial plane of a dipole is zero. अभी तो मैंने बताया इक्वेटर मतलब यही, इक्वेटर मतलब डायपोल के परपेंडिकुलर लाइन है ना। यहाँ पर अगर मैंने एक डायपोल बनाया है तो इसके इक्वेटर पर, यही इसको बोलते हैं इक्वेटर, क्या बोलते हैं इसको, ये हो गया हमारा, कैसे लिखे इसको, E Q U eight T O R, है ना, इक्वेटोरियल है ना, ये इक्वेटर हो गया। यहाँ पर वोल्टेज क्या हो जाएगा जीरो, कोई मतलब ही नहीं है ना, समझ में आता ना कैसे आया बात, समझ रहे हो, क्योंकि एंगल कितना बन रहा है नाइन्टी डिग्रीज, नहीं समझ में आया फिर से देख लो, भी बराबर के पी कॉस थीटा का मतलब नाइन्टी डिग्री बाय आर का स्क्वायर, तो हो गया ना जीरो। ठीक। Two equal and opposite charges plus Q and minus Q are situated at distance x from each other. ध्यान समझना इस सवाल को पूरे अच्छे से, कंसंट्रेट इससे, है ना। करें कि दो चार्ज है हमारे पास, दोनों का दोनों चार्ज एक्स डिस्टेंस से सेपरेटेड है, दोनों ही चार्ज के बीच का डिस्टेंस एक्स है। नहीं समझ में आया फिर से देखो क्या कहना चाह रहे हैं कि मेरे पास एक चार्ज है प्लस क्यू और दूसरा चार्ज है माइनस क्यू, और इसके बीच का डिस्टेंस एक्स है। The value of potential very far point will depend upon, तो इससे हमको कह रहा है कि इससे बहुत दूरी पर, इससे बहुत दूरी पर जो पोटेंशियल बनने वाला है किसी आर डिस्टेंस पर, तो हमको पता है वी बराबर क्या हो जाएगा K P cos theta by R का स्क्वायर हो जाएगा, है ना। एक्स पर तो डिपेंड ही नहीं करेगा सर को, करा विल डिपेंड अपॉन। अब यहाँ पर आर के बारे में तो बात ही नहीं किया, इसका मतलब है कि हमको अब आर पे तो इसका, इसके ऊपर डिस्कस ही नहीं करना है, हमको सिर्फ इसी तीन चीज पर डिपेंड करना। के तो कांस्टेंट है, ये तो कांस्टेंट है, तो बचा पी, है ना, तो हो गया के छोड़ देते हैं या फिर रहने देते हैं इसको, ठीक है। के हमारा कांस्टेंट ही है, पी पे बात करते हैं, पी बराबर क्या हो जाएगा, डायपोल मोमेंट, डायपोल मोमेंट क्या होता है, क्यू इंटू लेंथ, दोनों के बीच का, तो लेंथ तो हमारा एक्स है और ये हो गया कॉस थीटा, है ना, लिख लेते हैं के, तुम लोग भी क्या हल्ला करोगे। तो साफ साफ दिख रहा है किस पे डिपेंड कर रहा है भी, देखो तो भी जो डिपेंड कर रहा है तब क्यू और एक्स पे, तो ओनली क्यू इंटू एक्स, है ना, C is correct answer. Conceptual question वगैरह डाला है, थोड़ा प्रैक्टिस कर लेना थोड़ा ढंग से, है ना। और हाँ, जब मैं ये बता रहा हूँ तो कोशिश करना है घर में बैठ करके ओसवाल का हो गया या फिर वो क्या बोलते हैं उसको, एक और है ना एग्जाम आइडिया, उसके भी क्वेश्चंस को बना जाओ, है ना, एक जितना ज़्यादा हो सके कलेक्शन रखना ऑब्जेक्टिव का, ठीक है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। In the region of constant potential, जहां पर कांस्टेंट पोटेंशियल होता है इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है, ये हमें पता है, बी इज करेक्ट आंसर। अब <clears throat> okay, there can be no, नहीं नहीं ये कोई गारंटी ना है, अगर चार्ज नहीं है इनसाइड द रीजन तो आ, मामला हो सकता है, है ना। एक सेकेंड, एक सेकेंड रुक जाओ। Electric field is zero, constant potential पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, ठीक है, और there can be no charge inside the region, can be no charge in the region, okay ये मामला गड़बड़ है, कैन नहीं देना चाहिए था इसको, तो हम भी फंस जाते अभी, है ना, कैन नहीं देना चाहिए था, इलेक्ट्रिक फील्ड वहाँ पर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अभी समझो बात को, कहना क्या चाह रहा था ये, ये अभी ये मान लेते कोई भी रीजन है और उसके अंदर में वोल्टेज कांस्टेंट है, अगर वोल्टेज कांस्टेंट है तो हर समय अंदर में क्या होता है, चार्ज नहीं है ना, तभी ना वो, तो no charge inside the region, can लिख करके मामला गड़बड़ कर दिया ना, सफिशिएंट बोला must be no charge in the region, तब मामला चल जाता है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर में जीरो है। और ये मामला कैसे आ जाएगा, हमको पता है कि डेल्टा भी जो होता है माइनस में ई डॉट डी आर होता है, हमें ये पता होना चाहिए, या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू माइनस में D V by D R होता है। तो अगर हमको ये बात पता है तो हम कह सकते हैं कि अगर, अगर भी का वैल्यू कांस्टेंट है तब ई का वैल्यू जीरो होगा, कांस्टेंट का डिफरेंस जीरो होता है। तो ये हमारा बी इज करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। A positively charged particle is released from rest in the uniform electric field, the potential energy changes. अब इसको पूरा अच्छे से समझना। सपोज करते हैं ये हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, एक चार्ज को हमने रेस्ट से रिलीज किया ना, रिलीज्ड from rest. अब सोच के देखो, इस चार्ज को जैसे ही रेस्ट से रिलीज करोगे तो इधर की तरफ फोर्स लग जाएगा इस पर। अब फोर्स का वैल्यू हो जाएगा क्यू ई, जो कि एम ए के बराबर होगा। इस कारण से यहाँ पर एक्सेलरेशन पैदा होगा जिसको हम कह देंगे क्यू ई बाई एम होगा क्या। और इस कारण से वेलोसिटी जो होगा किसी भी टाइम पर भी बराबर क्या लिखोगे, you plus में ए टी। तो भी क्या होगा, यू इनिशियल रफ्तार तो है नहीं, Q E by M into T हो जाएगा। यानी कि वेलोसिटी जो है वो हो जाएगा हमारा Q E by M into T. क्या हम कह सकते हैं वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा है समय के साथ? देखो समय पर डिपेंडेंट है, समय तो बढ़ते रहता है, समय को रोक नहीं सकते, तो इसलिए वेलोसिटी बढ़ते रहेगा। कौन सा बड़ा तीर मार लिए सर, देखिए अभी मारते हैं, देखिए ध्यान से कि हम जान रहे हैं कि वेलोसिटी बढ़ रहा है, तो काइनेटिक एनर्जी का सीन क्या होगा, वो भी बढ़ रहा होगा क्या? अगर वेलोसिटी बढ़ेगा तो काइनेटिक एनर्जी फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम we square ना। तो अगर वेलोसिटी बढ़ रहा है तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ रहा होगा। अब हमको पता है कि सिस्टम का एनर्जी कांस्टेंट होता है। अगर कांस्टेंट है सिस्टम का एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी बढ़ रहा है तो पोटेंशियल घट रहा होगा क्या? क्योंकि एनर्जी के पास तो ये दो ही चीज ना, एक तो काइनेटिक एनर्जी और प्लस में पोटेंशियल एनर्जी, ये ना हमारा कांस्टेंट है। तो अगर ये बढ़ रहा है तो इसको नीचे घटना पड़ेगा, तो यानी कि पोटेंशियल एनर्जी घट रहा होगा। इस पूरे डिस्कशन का सीन यही कहना चाह रहे हैं हम कि along the electric field potential decreases, है ना, पोटेंशियल डिक्रीजेज यानी कि चार्ज हर समय उधर जाता है जिधर उसका वोल्टेज घटे, पोटेंशियल एनर्जी घटे। ये बात समझ में आ रहा है? और ये हमारा यूनिवर्सल लॉ ऑफ नेचर भी है, जो कि हाँ हर चीज़ चाहता है उसका पोटेंशियल एनर्जी खूब कम हो जाए, इसीलिए चार्ज उधर ही भागेगा, है ना, वही निगेटिव चार्ज उल्टा भागता, ठीक है। तो यहाँ पर कहानी क्या है, decreases because the charge moves along the electric field, C is correct answer. आगे समझ में? अगला लिखा है A B C are three points in the uniform electric field, the ELECTRIC POTENTIAL is. अभी हम बता चुके हैं कि along the electric field voltage घट जाता है, तो हम कह देंगे कि वी बी ज़्यादा होगा as compare to C as compare to A, तो यानी कि ए पर सॉरी बी पर मैक्सिमम है ना, मैक्सिमम एट बी। आगे बढ़ते हैं, equipotential surface at a great distance from a collection of charge whose total sum is zero are approximately. थोड़ा एक दो चीज़ पर डिस्कस कर लेते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस के बारे में, ठीक है। सपोज कर लो मेरे पास एक पॉजिटिव चार्ज है और यूनिफॉर्म, सॉरी एक चार्ज है ऐसे करके, इसे कारण इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसा बनाते हैं, है ना, ऐसा सरफेस है, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसा बनाएँगे बताओ?
इक्विपोटेंशियल सरफेस हम बनाएंगे ऐसे, जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर होता है। और क्योंकि हमको ये पता है कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत क्लोज है, डेंस है, तो इसलिए वहाँ पर जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होगा वो बहुत ही ज़्यादा क्लोजली स्पेस्ड होगा। जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड डेंस है वहाँ पर इक्विपोटेंशियल सरफेस के बीच का डिस्टेंस भी कम होगा। ऐसे दूर बढ़ेंगे तो स्पेस बढ़ेगा, बात समझ में आया? और दूर बढ़ेंगे तो और स्पेस बढ़ गया, ऐसे मकड़ी का जाला आ गया समझ में? कुछ ऐसा सीन आ रहा है, बैठा दिमाग में, ये सब बात हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा सीन तो नज़दीक में जितना क्लोज जाएंगे उतना ही करके इलेक्ट्रिक इक्विपोटेंशियल सरफेस होगा, दूर जाएंगे तो स्पेस बढ़ेगा। अब सही से चलो, ठीक है। पहला बात तो ये हो गया। और एक और बात है, ये कैसा होगा? स्फेरिकल। कैसा होगा? स्फेरिकल इन नेचर। वहीं पर अगर लाइन चार्ज है, हमारे पास लाइन चार्ज है, तब कैसा होगा? तब सिलिंड्रिकल बनेगा। कैसा बनेगा? सिलिंड्रिकल, है ना। गॉसियन सरफेस नहीं बात कर रहे हैं, इक्विपोटेंशियल सरफेस है ये, ऐसा, ठीक है। और उसी तरह से दूर जाएंगे तो स्पेसेस इसके बढ़ेंगे, है ना। थोड़ा बात समझ में आया? तो कैसे, कुछ ऐसा, ठीक है। और अगर मैं कह दूं कि अगर हमारे पास प्लेनर चार्ज है, है ना, अगर हमारे पास चार्ज थोड़ा प्लेनर है ऐसा, तो इसके कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रहा होगा, है ना, ऐसे। तो यहाँ पर Gaussian surface, sorry Gaussian surface बार बार नाम आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर कैसा सरफेस बनेगा? इक्विपोटेंशियल सरफेस इक्वली स्पेस्ड, है ना, इक्वली स्पेस्ड प्लेन, प्लेनर होंगे ऐसे से प्लेन प्लेन, और सबके बीच का डिस्टेंस सेम होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो सिग्मा बाई टू एप्सिलॉन जीरो, जो कि कांस्टेंट है। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड हर जगह कांस्टेंट है तो जो स्पेस है दो इक्विपोटेंशियल सरफेस के बीच का वो फिक्स रहेगा, ठीक है। अब जो ये सवाल है, ये सवाल क्या कहना चाह रहा है? ये कह रहा है कि टोटल सम जो है इज नॉट जीरो, है ना। कहीं पर छोटा सा जगह पे बहुत सारे चार्जेस हैं, है ना, यहाँ पर ऐसे ऐसे करके बहुत सारे चार्जेस हैं एक जगह पर रखा हुआ, है ना, जिसका नेट सम जीरो नहीं है, है ना, यानी कुछ है यहाँ पर, कुछ चार्ज है, ये जीरो नहीं है। इसमें बहुत दूर में इसने एक गॉसियन सरफेस बनाया, सॉरी इस पे इक्विपोटेंशियल सरफेस बनाया, तो हम इसको बिहेव कर सकते हैं कि all are behave like a point charge. तो अगर ये पॉइंट चार्ज की तरफ नहीं, बहुत दूर के लिए तो भाई पॉइंट चार्ज की तरफ बिहेव करेगा, और अगर ये पॉइंट चार्ज की तरफ बिहेव करेगा तो मैं यहाँ पर एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस बना सकता हूँ, सॉरी हाँ स्फेरिकल इक्विपोटेंशियल सरफेस बना सकता हूँ, है ना, दैट्स आंसर इक्विपोटेंशियल सरफेस, ठीक है। क्योंकि बहुत दूर के लिए ये सारा ही बन छोटे से जगह पे बिखरा हुआ भी चार्ज है, तो दूर वाले को लगे सब साथ में पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करेगा ना, ये सीन है यहाँ पर, ठीक है।
The electrostatic potential energy between proton and the electron separated by distance. कह रहा है यू बताओ क्या क्या, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच का, जो कि एक एंगस्ट्रम के डिस्टेंस पर है। तो यू बराबर क्या हो जाएगा, तो हमको पता है क्या, के है ना, Q one Q two by R. तो के के जगह क्या लिखा है, nine O nine. Q one कितना होता है पहला चार्ज का, प्रोटॉन का भी चार्ज इतना ही होता है ना, माइनस में नाइनटीन। इलेक्ट्रॉन का भी चार्ज यही होता है वन पॉइंट सेवन में नाइनटीन है ना, बाय डिस्टेंस कितना हो गया वन एंगस्ट्रम। तो वन एंगस्ट्रम मतलब माइनस में टेन मीटर, तब इतना आ जाएगा जूल। क्या आ जाएगा जूल। लेकिन आंसर सारा देखो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है। तो एक काम करें क्या, थोड़ा पढ़ लेते हैं सर इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है, है ना। तो हमको एक बात बताओ कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब one point six into ten ratio minus में नाइनटीन जूल, इतना तो पढ़े होगे, इतना कुलम नहीं जूल है ना, इतना जूल हो जाएगा। तो एक जूल का मतलब क्या हो गया, मतलब एक जूल का मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर मैं एक जूल का वैल्यू लिखूं तो क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बाय 1.6 माइनस में नाइनटीन है ना। तो जूल को हटा करके इतना बाय इतना कर सकते हैं। बात समझ में आया? एक तो ये तरीका हुआ, या तो एक काम करो इसको बचा लो, नहीं समझ आया? देखो है ना, इतना जूल को ही नहीं इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोलते हैं, इस दोनों को ही ना मिला करके एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोल रहे हैं। बात समझ आया? इस दोनों को मिला करके इसको बचा लेते हैं, तो मेरा जो सॉल्यूशन आएगा वो आ जाएगा 1.6 को अगर पॉइंट उड़ा देंगे तो नीचे में 10 आ जाएगा, सिक्स इंटू नाइन कितना हो जाएगा 144 into ten raise to the power, यहाँ पे कितना आ गया देखो तो 10 माइनस में, और नीचे में भी दिख रहा है दस माइनस में 10, ये तो कट गया क्या, बाय 10 आ गया, यानी कि 14.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। लेकिन सर यहाँ तो निगेटिव दिख रहा है, निगेटिव कैसे? तो क्योंकि सर इलेक्ट्रॉन निगेटिव है तो उसका चार्ज भी यहाँ पर निगेटिव आना था, जो निगेटिव आता तो यहाँ पर निगेटिव था, 14.4 electron volt, that's the correct answer C. बात समझ में आया? देखो कैसे चेंज किए, क्योंकि हमको पता है कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट 1.6 माइनस में 19 कूलम्ब होता है, सॉरी जूल होता है, तो उस चीज़ को हम हटा करके वहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिख दिए, है ना। बात समझ आया? ठीक है, जूल में पूछा तो कोई दिक्कत नहीं था, है ना। अगला सवाल है, क्या अर्थ इज गुड कंडक्टर, इसलिए हम लोग मानते हैं क्योंकि अर्थ बहुत बड़ा गड्ढा है, हम उससे जितना मन करता है चार्ज निकाल सकते हैं, उतना चार्ज डंप कर सकते हैं, दैट्स वाई हम लोग, ये तो फैक्ट है, हमें पता होना चाहिए। हाँ ये अच्छा सवाल है, ये अच्छा सवाल है, ध्यान समझो, ठीक है। यहाँ पर प्रॉब्लम कहाँ है समझना पूरे अच्छे से इस सवाल को।
एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा जो नोन है वैसा टाइप का नहीं दिया है, इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया है, और इस सिस्टम का अगर पोटेंशियल एनर्जी बताओ, है ना, the electrostatic energy of this configuration बताओ। तो यहाँ पर जो यू होगा वो बेसिकली क्या होगा, एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, देखो यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड भी है ऐसे, है ना, ऐसे करके यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, और एक चार्ज यहाँ रख दिया गया है, ठीक है। तो कह रहा है कि सिस्टम का एनर्जी बताओ। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ का पोटेंशियल और यहाँ का पोटेंशियल भी लिख देता हूँ, ठीक है। तो जो एनर्जी आएगा इस चार्ज के ऊपर, जो Q2 पर चार्ज दिख रहा है, Q2 जो कि सेवन माइक्रोकुलम का है, जो Q2 है जो सेवन माइक्रोकुलम का है, इसका एनर्जी कितना होगा, तो Q भी, और यहाँ पर वोल्टेज कौन बनाएगा, जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड है। इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में वोल्टेज घट जाता है, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड के हर एक पॉइंट में वोल्टेज है तभी तो घटा। इलेक्ट्रिक फील्ड के रीजन में हर जगह पर वोल्टेज है तभी ना घटा। कहने का मतलब समझ रहे हो ना बात को, क्या कहना चाह रहे हैं हम। ये रहा इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ पर इस जगह पर एक चार्ज रखे हैं, यहाँ पर एक चार्ज रख दिए, यहाँ पर एक चार्ज रख दिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर चार्ज रखा हुआ है क्यू वी वन, यहाँ पर चार्ज है Q Q one V one, यहाँ पर चार्ज है क्यू टू, यहाँ का वोल्टेज भी होगा वी टू, और ऑब्वियसली हम ये कह सकते हैं कि वी टू कम होगा वी वन से, ये बात भी हमको पता है, है ना। तो जो एनर्जी बनेगा, टोटल एनर्जी क्या बनेगा यहाँ पर, तो लिखेंगे sir Q one V one plus में क्यू टू वी टू, है ना, यहाँ पर, और साथ में ये दोनों भी तो कॉन्फ़िगरेशन बना के रखा है, है ना, तो उसका भी एक एनर्जी बनेगा के, पहला charge Q one Q two by इस दोनों के बीच का डिस्टेंस आर वन टू, दोनों का डिस्टेंस कितना है नाइन और नाइन एटीन सेंटीमीटर ना, एटीन सेंटीमीटर। बात समझा, कुछ इस तरह सॉल्व हो जाएगा। तो क्यू वन हमको पता है, है ना, बात समझा ना। तो एनर्जी क्या आ जाएगा, यू का वैल्यू बोलो, क्यू वन कितना है seven microcoulomb, seven microcoulomb, sorry microcoulomb into V one. अब वोल्टेज कैसे लिखोगे, तो यहाँ से वी वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू डिस्टेंस, है ना, बात समझा। Q one into electric field कितना है देखो तो ए बाय आर स्क्वायर है ना, A by R square into यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, यहाँ से तक का डिस्टेंस, ओरिजिन से ये, ये, ये डिस्टेंस बता दो कितना, नाइन सेंटीमीटर है, तो नाइन सेंटीमीटर ये हो गया। और यहाँ से क्या लिखेंगे Q two into V two, मतलब यहाँ का electric field R square into nine centimetre, और नाइन सेंटीमीटर नाइन सेंटीमीटर कट जाएगा, एक आर स्क्वायर बचेगा, तो बेसिकली क्या हो जाएगा Q two A by R, और यहाँ से हो गया Q one A by R. बात समझा। तो चलो पुट करते हैं, है ना, हम इसको थोड़ा इरेज कर दे रहे हैं ताकि हम सॉल्व कर सके अच्छे से। हम इसको हटाई दे रहे हैं फालतू चीज़ों को, कोई सीन बन नहीं रहा था इसका।
ठीक है, यहाँ पर क्यू टू था, तो यू का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो Q one A by R plus में Q two A by R plus में K Q one Q two by eighteen centimetre, ये हो जाएगा। तो क्यू वन का वैल्यू कितना दिख रहा है, सेवन माइक्रोकुलम, तो सेवन माइक्रोकुलम माइनस में सिक्स, अच्छा ए बाय are तो दोनों में है कॉमन, और प्लस में क्यू टू की जगह कितना लिख लेते हैं, माइनस में टू, माइनस में टू माइक्रोकुलम ऐसा into A by R plus में के के जगह क्या लिखेंगे, नाइन वन नाइन नाइन, और क्यू वन का वैल्यू कितना दिख रहा है, सेवन माइक्रो, तो सेवन माइक्रोकुलम, इसका हो गया माइनस में टू माइक्रोकुलम, और डिस्टेंस हो गया हमारे पास एटीन सेंटीमीटर, एटीन माइनस में टू। समझ में आ गया बात, है ना। तो क्या सॉल्व हो जाएगा अब, बाकी ए का वैल्यू हमको दिया हुआ है, ए का वैल्यू कितना दिया हुआ है, ये नाइन जीरो फाइव, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखो सेवन में से टू चला गया तो फाइव हो गया ना, सेवन में से टू चला गया तो फाइव इंटू माइनस में six, nine zero five by R के जगह पे नाइन सेंटीमीटर, तो नाइन इंटू माइनस में टू प्लस में यहाँ पर कितना आ गया, नाइन टू जा एटीन, है ना, और दो से दो खत्म ही हो गया, तो बचा क्या, माइनस में सेवन ना, ये बचा हमारा माइनस में सेवन, तो minus seven into ten raise to power minus twelve minus में टू तो माइनस में टेन, और ये नाइन वन हो गया इतना, ठीक है। और इधर कितना आ गया जी, नाइन से नाइन कट गया, और यहाँ हो गया हमारे पास सिक्स, और ये हो गया सेवन, है ना, ऊपर में सेवन में से वन चला गया तो बचा टेन, यानी हो गया फिफ्टी माइनस में सेवन बाय टेन, सिंपल है। तो फिफ्टी माइनस में जीरो पॉइंट सेवन यानी कि फोर्टी नाइन पॉइंट थ्री आ गया जूल है। गुड, ओहो हाँ हाँ गजब, जूल आंसर आंसर, ठीक है। तो कहना ये चाह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक, देखो अभी तक हमारे पास दो चार्ज दिया था और उसके इंटरेक्शन एनर्जी को हम निकाल लेते थे K Q one Q two by R से। अभी उसी इंटरेक्शन जो दो चार्ज है उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया। अब कह रहा है एनर्जी बताओ, तो इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से भी एनर्जी आएगा, और हमको पता है कि हर एक जगह इलेक्ट्रिक फील्ड में हर जगह पर पोटेंशियल होता है, तभी ना बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन में वोल्टेज घट रहा है, तो वोल्टेज है तभी तो घटा, समझा बात। इसीलिए हमने वहाँ हर जगह का पोटेंशियल एनर्जी निकाला है, Q V one, Q one V one, Q two V two करके निकाल लिया है। बात समझ में आ गया बात ये, चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। An electric field of the thousand volt is applied to the electric dipole at the forty five degree. The value of electric dipole moment is इतना, पोटेंशियल एनर्जी बताओ। तो यहाँ पर से एक छोटा सा पॉइंट हम लोग को ये पता होगा कि पोटेंशियल एनर्जी due to dipole, ठीक है, इज इक्वल टू क्या होता है बताओ, यू बराबर माइनस में पी कॉस थीटा, माइनस में पी कॉस थीटा होता है, हमें ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो यू हमको चाहिए, माइनस में पी दिख रहा है टेन पे पावर माइनस में nineteen, sorry twenty nine, electric field दिख रहा है थाउजेंड और फोर्टी फाइव डिग्री दिख रहा है। क्या हमको बनाना चाहिए? हमको नहीं बनाना चाहिए, बन जाएगा कॉस पे वन बाई रूट टू और वो रूट टू से थाउजेंड को डिवाइड करोगे कुछ कुछ तो आ ही जाएगा। तो देख लेना क्या आंसर आता है, मैं सॉल्व करूँ, है ना। कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, लाग तो रहा है। अच्छा ठीक है, एक, एक दिख रहा है, एक दिख रहा है हमको, कुछ अप्रोक्सीमेट रिजल्ट यही आएगा, B is the correct answer, ठीक है। नहीं नहीं, नहीं बी नहीं होगा, हाँ बी हो ही नहीं सकता, पॉसिबल नहीं, नहीं बी, क्योंकि अच्छा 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 यहाँ पर जो है ये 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 आंसर डी होगा, बट यहाँ पर होगा ट्वेंटी सेवन है ना, दो जीरो यहाँ पर ये ट्वेंटी सेवन लिखा हुआ था, ये चीज़ ये आंसर है, ठीक है। थोड़ा मिसप्रिंट है, ठीक है, वहाँ पर क्लियर बात, या तो आंसर में मिसप्रिंट है या तो डेटा में गड़बड़ किया गया है। बात समझ आया? सॉल्व करोगे तो आ जाएगा। अब हम करें इतना पाप लगाओगे, कर ही दें, ऐसे करोगे, अच्छा छोड़। <laughs> इधर कंडक्टर है voltage V not equal to zero, अगर वोल्टेज नहीं है जीरो के बराबर, समझ गए, और no and there are no charge anywhere else out, मतलब कहीं पर भी मान लो कि यही हमारा रीजन है, कहीं पर अगल बगल में कहीं चार्ज नहीं है और अगर एक वोल्टेज वो जीरो नहीं है, इसका मतलब there must be charge on the surface और इनसाइड इटसेल्फ, है ना। तो अच्छा वोल्टेज जीरो नहीं है तो इसका मतलब क्या है, वोल्टेज देखो दो कंडीशन हो सकता है, है ना, यहाँ पर एक या तो हॉलो रहे जिसके कारण यहाँ पर सिर्फ चार्ज रहे, है ना, तब क्या होगा, तब जो भी, आ, सरफेस पर होने वाला है वही भी इनसाइड होने वाला है। लेकिन एक और कंडीशन हो सकता है ना कि अंदर में भी चार्ज रहे, तब भी तो जीरो नहीं है सर, तब भी तो जीरो नहीं है ना, दोनों ही कंडीशन, यहाँ पर भी सरफेस, यहाँ पर तो होता है वोल्टेज। तो यहाँ पर क्या लिखा है, there must be charge on the surface और इनसाइड इटसेल्फ, ये हो जाएगा। There can not be any charge, नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, there must be charge only on the surface, नहीं ये सी पहले कंडीशन के बारे में बात कर रहा है, इनसाइड यानी डी के बारे में बात कर रहा है, होगा दोनों ही कंडीशन में, ठीक है। तो ये करेक्ट हो गया है ना, यानी ये किसके लिए हो गया, हॉलो स्फेयर, और ये हो गया सॉलिड स्फेयर, ठीक है, इसके लिए दोनों ही कंडीशन होल्ड करेगा।
क्या बात है, हमको पता है कैपेसिटर, कैपेसिटर बराबर क्या होता है, सी बराबर क्यू बाय वी, ठीक है। तो देखो सी बी बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बाय, है ना, दोनों में चार्ज क्यू ही दिया है, वी बी, ठीक है। और सी ए बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बाय वी ए। और साफ दिख रहा है वोल्टेज वी ए कम है, अगर वोल्टेज वी ए कम है तो सी ए ज़्यादा है, तो हाई हायर कैपेसिटेंस ए। समझ में आया? ग्राफ देख करके दिख रहा है वी बी ऊपर है, वी ए नीचे है, समझ गए बात को कि नहीं आया? ठीक है, अब इसी में एक सवाल और आ सकता है, मान लेते हैं एग्जाम्पल आ सकता है तुम लोग को, यहाँ से भी वोल्टेज दिया, यहाँ पर चार्ज दे दिया है और एक ग्राफ बना दिया ऐसे करके, बोल दिया कि टू माइक्रोकूलम्ब है और थर्टी वोल्ट पर है, कहेगा फाइंड CAPACITANCE, है ना। तो सी बराबर क्या होता है, क्यू बाई वी होता है, तो क्यू दिख रहा है क्या, टू माइक्रोकूलम, अब वोल्टेज कितना दिख रहा है, थर्टी, है ना, क्या ऐसा डेटा ले लिए, है ना, तो one by fifteen microfarad that's your answer, ठीक है। हम भी तो होशियार हैं, चलो ठीक है। The ELECTRIC POTENTIAL difference between two parallel plate is two thousand volt. क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पर कि दो पैरेलल प्लेट है, है ना, पैरेलल प्लेट मतलब दोनों के बीच में प्लस प्लस, यहाँ पर चार्ज है, यहाँ पर माइनस चार्ज है, और इसके बीच का डिस्टेंस दिया है दो मिलीमीटर, है ना, और इसका जो वोल्टेज है ये दिया है टू थाउजेंड वोल्ट के बराबर, ठीक है। और यही कहा था, समझ गया बात को। अब तो अब थोड़ा ध्यान से देखना क्या हो रहा है यहाँ पर, एक दो चीज़ ध्यान से देख ही रहे हो। हमको एक बात बताओ, इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर क्या होता है, ई बराबर वी सॉरी वी बराबर ई इंटू डी होता है, तो वी बराबर ई इंटू या ई बराबर वी बाई डी कर लेते हैं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, वोल्टेज दिख रहा है टू थाउजेंड बाई डी कितना दिख रहा है, दो मिलीमीटर, है ना, तो ऊपर हो गया देखो ट्रिपल सिक्स हो गया क्या, इतना न्यूटन पर कूलम, इतना हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड। अब कह रहा है कि बीच में ही कहीं पर एक चार्ज रख दिया गया है, है ना, इतना कूलम का, तो फोर्स लगेगा, इस पे फोर्स लगेगा, तो फोर्स बराबर क्या होता है बताओ, क्यू ही होता है क्या, तो क्यू दिया हुआ है ना फोर इंटू टू माइनस में सिक्स, और इलेक्ट्रिक फील्ड दिया प्लस में सिक्स, समझ गया है। कैपेसिटर के ही बीच में, कैपेसिटर के बीचों बीच कहीं पर चार्ज रखा हुआ है, तो प्लस वाला बोलेगा आ जाओ दूर चल जाओ, अच्छा पॉजिटिव चार्ज है, भगो, भगो, है ना, ये इसको धकेल देगा इधर से, ऐसे एक फोर्स है, फोर्स क्या देखो क्यू ही, ठीक है। तो जो चार्ज दिया हुआ है इलेक्ट्रिक फील्ड में वोल्टेज वगैरह से निकाल लिया। आगे बढ़ते हैं, An air capacitor is charged. अच्छा, इस इस चैप्टर के जो क्वेश्चन हैं उसमें बहुत सारा है ना गलती वगैरह आंसर दिया हुआ है। मतलब एक्चुअली में जो सिचुएशन क्रिएट किया गया है क्वेश्चन के साथ में, क्वेश्चन जो क्रिएशन है वो ठीक है, जो सॉल्यूशन जो बनाया गया वो अजीब है, मतलब आधा चीज़ या फिर क्वेश्चन कुछ बोला जा रहा है और सॉल्यूशन कुछ बनाया गया है, तो उस पर थोड़ा ध्यान समझना है ना, जो कहा जा रहा है उसको समझो पहले, है ना। यहाँ पर तो यानी कि इसमें सॉल्यूशन में थोड़ा गड़बड़ी है, इस बात को हम बस पॉइंट आउट कर रहे हैं, है ना। इसे लोड मत ले लेना कि सर यहाँ ये है आंसर, वहाँ मैच नहीं कर रहा है, तो थोड़ा ध्यान समझना, इसलिए हम तुम्हारे साथ डिस्कशन भी कर रहे हैं। An air capacitor is charged with the amount of Q, एक कैपेसिटर है और हमने इसको चार्ज किया है क्यू से, एक एयर कैपेसिटर है, ठीक है। If the oil is pumped out, अच्छा, and dipped into the oil tank, इसको उठाकर ऑयल टैंक में डाल दिए, ऑयल टैंक मतलब किसी मीडियम में डाल दिए, है ना, ये कहना चाह रहे हैं। अगर हमने इसको क्यू चार्ज रखा था यहाँ पर, सॉरी माइनस में चार्ज रखा था, अब तभी हम इसको तेल में डाल दिए, के वाले में डाल दिए, तो कैपेसिटी बढ़ गया होगा। याद है सी इन मीडियम जो होता है के times of C in air होता है, तो कैपेसिटी तो बढ़ गया होगा। अब कह रहा है if the oil is pumped out, जब ऑयल को निकाल लेंगे तो electric field between the plate of the capacitor will again क्या हो जाएगा, सेम जैसा पहले था वैसे हो जाएगा, है ना। तो रिमेन द सेम होना चाहिए आंसर, जो सिचुएशन क्रिएट किया गया, मतलब मान लो कि पहले तेल नहीं था तो पहले ई होगा, फिर कैपेसिटी वो कुछ ऑयल तेल डाल दिया तो इलेक्ट्रिक फील्ड घट गया होगा, मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड घट जाता है। इलेक्ट्रिक फील्ड इन मीडियम क्या होता है याद है ना, electric field in air by K, है ना, ये हो जाता है। तो इलेक्ट्रिक तेल डालते इलेक्ट्रिक फील्ड घट गया होगा, अब फिर कह रहा तेल निकाल दिए तो इलेक्ट्रिक फील्ड फिर बढ़ गया होगा। समझ गए बात को, ये पूरा कहानी है। लेकिन जो सॉल्यूशन में है वो कह रहा है कि घट गया है, तो मामला वही है कि मतलब आधा क्वेश्चन को पढ़ करके उसने सॉल्यूशन बना दिया, क्यों, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड मीडियम में ई एयर बाई के होता है तो घटा दिया उसको, प्रॉब्लम यहाँ है ना, बस होया। तो जो सिचुएशन क्रिएट किया गया कि पहले तेल डाला फिर निकाल भी लिया, जब डाले तो इलेक्ट्रिक फील्ड घटा, आई एग्रीड, बट आप निकाले तो लिए फिर से, तो फिर तो वहीं रिस्टोर हो गया। बात समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब पैरेलल प्लेट, अच्छा ये क्लियर हुआ ना कि मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड घटता है, तो हमें पता है ना, ओके। अब parallel plate air capacitor has a capacitance 18 microfarad, है ना, एयर कैपेसिटर का CAPACITANCE दिया हुआ है 18 microfarad. If the distance between the plate is tripled, अच्छा देखो ध्यान से, कह रहा है कि एक कैपेसिटर है, ठीक है, इसका CAPACITANCE दिया 18 माइक्रोफैराड का, है ना, इसका डिस्टेंस है डी। कह रहा है कि the distance between the plate is triple, distance को 3 गुना बढ़ा दिया गया and dielectric medium is introduced. Basically अब सीन क्या हो गया, इसको 3 गुना बढ़ाया, थ्री डी कर दिया गया। अच्छा, यहाँ पर सी का वैल्यू क्या लिखोगे, A epsilon zero by D इन लिखोगे, और जिसका वैल्यू के दिया हुआ 18, है ना। तो basically A epsilon zero by D का वैल्यू दिख रहा है हमको 18। समझ गए बात को। अब जो यहाँ पर कह रहा है कि इसमें जैसे ही हमने ये किया तैसे ही हमने अंदर में एक मीडियम इंट्रोड्यूस कर दिया ऐसे, ठीक है, हमने इसमें यहाँ पर मीडियम को इंट्रोड्यूस कर दिया। तो जैसे ही मीडियम को इंट्रोड्यूस करेंगे, सोचो मीडियम को जैसे इंट्रोड्यूस करोगे तो कैपेसिटी घटेगा बढ़ेगा, बढ़ जाएगा, है ना। सी इन मीडियम क्या होता है, वो बढ़ जाता है। तो इसमें जैसे ही हम मीडियम इंट्रोड्यूस करेंगे तो कैपेसिटी इसकी क्या हो जाएगी, के के कारण बढ़ जाएगी। अब सोच के देखो, जैसे ही हमने डी इंट्रोड्यूस, डी को हमने बढ़ाया तो कैपेसिटी घट गया होगा, फिर के रखे तो फिर से बढ़ गया, बढ़ करके जो नया कैपेसिटी मिला है इसका, ये देखो नया कैपेसिटी कितना मिला है, क्या लिखोगे, K A epsilon zero by three D. समझ रहे हो बात को, क्या लिखो, K A epsilon zero by D की जगह अठारह, एटीन बाई थ्री, और नया वाला सी लिख रहा है हमको 72, यानी कि के और ये तो क्या 6 है ना, समझ गए बात को। तो ये हो गया 6, कितना 12, यानी के का वैल्यू हो गया 12। बात समझ में आया कि नहीं आया? सी इज करेक्ट आंसर। बात समझ में आ गया, मतलब डिस्टेंस ही बढ़ा दिए, इंट्रोड्यूस भी कर दिए, है ना, ये वाला सीन था इसमें। आया समझ में कि नहीं आया? तो फिर समझो, डिस्टेंस के बढ़ने से कैपेसिटी घट गया, डिस्टेंस बढ़ने से डी नीचे है तो डिनोमिनेटर कैपेसिटी घट गया, और जैसे ही हमने मीडियम डाला तो कैपेसिटी फिर बढ़ गया। तो ये बढ़ घट के चक्कर में साफ दिख रहा है कि 4 गुना बढ़ गया। तो समझ गए बात को, ये सीन है। तो 4 गुना बढ़ गया है, 4 गुना बढ़ाने के लिए हमने इंट्रोड्यूस किया होगा स्लैब को, और 3 गुना कर दिए हैं, तो जैसे 3 गुना किए बाहर तो कैपेसिटी फिर से 3 टाइम्स उधर हो गया, तो 4 3 कितना हो गया 12। तो ये ऐसे ही सोच सकते थे, बाकी तो सॉल्व कर ही दिए हैं पूरा। ये अच्छा सवाल है, ठीक है, ये अच्छा सवाल है, और हम इसके लिए 2-3 पेज भी ले लिए हैं, थोड़ा धीरे धीरे करके सॉल्व करते हैं इसको अच्छे से। कहना ये चाह रही है, देखो डिस्टेंस इधर दिया हुआ है तो यानी कि कहीं ना कहीं कनेक्शन ऐसे किया गया, तो समझना है बात को कैसे चीज़ें कनेक्शन किया गया है यहाँ पर। अच्छा, ये कैपेसिटर का प्लेट वगैरह कुछ इस तरह से इंट्रोड्यूस किया गया, हाँ, इसको दिखाई दे रहा है वगैरह वगैरह, ठीक है। इसका एरिया इधर की तरफ होगा, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या दिख रहा है, कैपेसिटी सीरीज में है ना, कैसा ये सीरीज में।
एक हो गया ऐसा कैपेसिटर, दूसरा हो गया ऐसा कैपेसिटर, ये हो गया सी वन, ये हो गया सी टू। सी वन बराबर क्या हो जाएगा, A epsilon zero by D, है ना, क्या लिखोगे, सी वन बराबर A epsilon zero by D यानी कि डी वन, इसका हो जाएगा A epsilon zero by D two. और जब सीरीज में होता है तो सी इन सीरीज क्या होता है, C one C two by C one plus में सी टू, या फिर one by C one plus one by C two करके भी वन बाय सी इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं। बाकी दो कैपेसिटर दिया हुआ है, मच्छर बहुत ज़्यादा लग रहा है नहीं जी, चलो ठीक है, तुम लोगों को क्या पता। ओह, तो सी इन सीरीज क्या हो जाएगा बता दो, तो सी वन कितना दिख रहा है, यही है ना, यानी कि A epsilon zero by D one into A epsilon zero by D two, by दोनों को जोड़ देंगे तो ए एप्सिलॉन जीरो, अच्छा यहाँ पर के वन भी है, हम ये छोड़ ही दिए थे के वन और यहाँ पर के टू है, सॉरी, के वन और यहाँ पर K two, K one A epsilon zero by D one और प्लस में K two A epsilon zero by D two है। यहाँ से एक चीज़ देखो तो ए एप्सिलॉन जीरो है ना, बाकी एलसीएम ले लेते हैं, बाद में देखेंगे इसको, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा K one K two A epsilon zero into A epsilon zero by D one D two. यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एलसीएम आ जाएगा डी वन डी टू का, यहाँ से डी टू इधर चला जाएगा, अच्छा ए एप्सिलॉन जीरो तो कॉमन ही आ जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा के वन डी टू प्लस में के टू डी वन, ऐसा हो जाएगा। क्या हम ये बात कह सकते हैं कि ये दोनों तो कट गया, ये दोनों अगर कट गया और ए एप्सिलॉन जीरो से एप्सिलॉन जीरो भी कट गया, तो क्या बचा हमारे पास, K one K two A epsilon zero by K one D one two और प्लस में के टू डी वन, ये हो गया सी इन सीरीज। अब कह रहा है कि इफेक्टिव डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इसका बताओ। अगर हमने दोनों को हटा करके एक स्लैब लगाया, इस दोनों को हटा करके हमने एक स्लैब बना दिया, यानी कुछ इस तरह से कर दिया, एक स्लैब के इंसर्ट कर दिए इसमें, ठीक है, इसका एरिया है ए और डिस्टेंस है डी। अच्छा डी बेसिकली क्या होगा, डी वन प्लस में डी टू, तो इसका जो सी बनेगा वो क्या बनेगा, A epsilon K A epsilon zero by D one plus में डी टू। समझ गए बात को? और एक्चुअली में हम यहाँ से निकाल सकते हैं क्या कि ए एप्सिलॉन जीरो की जगह पे क्या लिखोगे, C times of D one plus में डी टू बाय के कर सकते हैं। चलो इसमें पुट कर लेते हैं ए एप्सिलॉन जीरो की जगह पे, है ना, समझ में आया बात? यानी कि जो सी इन सीरीज आया है, चलो लिख लेते हैं, देखते हैं यहाँ से के वन के टू, तुम लोग इतना टेंशन ले लेता है ना तुरंत, के वन के टू और यहाँ से हो गया ए एप्सिलॉन जीरो, है ना, बाय K one D two, K one D two plus में K two D one is equal to दिख रहा है सी, सी ये दिख रहा है सी का value K A epsilon zero by D one plus में डी टू। ए कट गया तो पूछ रहा था के का वैल्यू, तो के का वैल्यू क्या हो जाएगा देखो तो K one K two D one plus में D two by K one D two plus में K two D one, that's your answer. ठीक है, तो ये हो गया इक्विवेलेंट CAPACITANCE सी। बाकी उम्मीद करते हैं इस तरह के बहुत सारे सवाल एच सी वर्मा में भी दिए हुए हैं, वो सब सवाल हम लोग बनाए होंगे। ये हमको ही पसंद आया, थोड़ा सा अजीब तरह का था लेकिन अच्छा लगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थ्री कैपेसिटर, एक और पेज पता नहीं क्यों हम बनाए थे, खैर थ्री कैपेसिटर्स इतना इतना are connected in series source of 120 volt. ध्यान समझना, आ, तीन कैपेसिटर है हमारे पास, एक है थ्री माइक्रोफैराड का, दूसरा है सिक्स माइक्रोफैराड का, तीसरा है सिक्स माइक्रो, ये थ्री माइक्रोफैराड, ये है सिक्स माइक्रोफैराड, ये भी है सिक्स माइक्रोफैराड। ठीक है, और हमने इसको कनेक्ट किया है 120 वोल्ट से। ठीक है, अच्छा जैसे ही हमको दिख रहा है कि तीनों सीरीज में है तो सी इक्विवेलेंट क्या लिखोगे, तीनों सीरीज में तो one by C equivalent equal to one by C one plus one by C two plus one by C three, सही लिखें क्या? तो one by C equivalent equal to क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा सिक्स, यहाँ पर हो गया टू प्लस में वन प्लस वन यानी कि फोर बाय सिक्स आ गया। तो सी इक्विवेलेंट का वैल्यू क्या दिख रहा है, थ्री बाय टू, क्या माइक्रो फराड, यानी कि इस तीनों को हटा करके अगर हम एक कैपेसिटर लगाते तो वो 1.5 माइक्रोफैराड का होता। हम ये भी चेक करते हैं कि इसने क्यू कितना सप्लाई किया, तो क्यू नेट कितना सप्लाई किया गया, तो क्यू नेट क्या हो जाएगा सी भी, तो C equivalent into V, C equivalent कितना दिख रहा है थ्री बाई टू, अब वोल्टेज दिख रहा है वन ट्वेंटी, यहाँ से हमको साफ दिख रहा है कि वन एट्टी माइक्रोकूलम तो इतना चार्ज सप्लाई किया गया है। और हमें ये बात पता है कि charge in series combination, series combination of capacitor is same, यानी कि जितना इस पर प्लस चार्ज होगा उतना ही माइनस में जितना आएगा, उतना ही प्लस यहाँ उतना ही माइनस यहाँ, उतना ही प्लस यहाँ उतना ही माइनस यहाँ, यानी कि हर एक प्लेट पर सेम चार्ज आ जाता है। तो ये पता है वन एट्टी माइक्रोकूलम इस पर भी आएगा, इस पर कितना चार्ज आएगा वन एट्टी माइक्रोकूलम। तो इसका वोल्टेज मान लो कि V है, तो V बराबर क्या लिखोगे Q by C, V equal to Q by C, तो वन एट्टी बाई सी थ्री यानी कि सिक्सटी वोल्ट आना चाहिए इसका answer, D is correct answer. समझ गए बात को? ये पूछ रहा तीन माइक्रोफैराड के ऊपर कितना वोल्टेज है। ठीक, CAPACITANCE पूछ रहा है ए और बी के बीच का, एकदम सिंपल सवाल है, साफ दिख रहा है कि टू और टू सीरीज में है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, one by C equal to one by two plus one by two, तो basically two by two equal to one हो गया, तो सी का वैल्यू क्या हो गया वन, यानी कि इस दोनों को हटा कर कितना लगा देंगे वन माइक्रोफैराड, और यहाँ पर थ्री माइक्रोफैराड दिख रहा है, तो सी इक्विवेलेंट कितना हो गया, हाँ, ऊपर वन और नीचे में थ्री, तो जुड़ जाएगा ना वन प्लस में थ्री, पैरेलल में C one plus C two, ये हो गया हमारे पास फोर माइक्रोफैराड आंसर। समझ गए ना, ठीक। कह रहा ए एंड बी के बीच में इक्विवेलेंट CAPACITANCE कितना है, तो अगेन ये दोनों सीरीज में है, ये दोनों सीरीज का मतलब दोनों जुटेगा वन बाय सी करके, वन बाय सी करके, तो बेसिकली होगा सी बाय टू। ये दोनों भी सीरीज में दिख रहा है तो ये भी हो जाएगा सी बाय टू, है ना, तो सी बाय टू सी और सी बाय टू तीनों पैरेलल हो जाएगा, तो सी बाय टू प्लस में सी प्लस में C by two is the C equivalent, तो हो गया बेसिकली टू सी। समझ गए बात को? ऐसे करके देखो तो ऊपर में दो सीरीज में, नीचे भी दो सीरीज में, बीच में एक आ गया, तो ऊपर वाला नीचे वाला और बीच वाला तीनों एक दूसरे का पैरेलल है ना, तो कुछ इस तरह का सीन आ जाएगा ना। ये समझ बात, एक कैपेसिटर ऐसे, एक कैपेसिटर ऊपर में ऐसे और एक कैपेसिटर नीचे ऐसे, ये हो गया सी बाय टू, ये सी और ये सी बाय टू। बैठा दिमाग में, ये ऐसा था। आगे बढ़ते हैं। A parallel plate capacitor is made by, measured by stacking an equally spaced plate connected alternatively. If the capacitance between any two plate is C, है ना, then resultant capacitance is what? तो ये समझो बात को, कहना क्या चाह रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो मेरे पास बहुत सारा कैपेसिटर है कुछ इस तरह से करके, है ना, हमने स्टैक कर करके रखा है इस तरह से करके, है ना, बहुत सारा एन कैपेसिटर, और बीच में से हमने यहाँ पर से भी एक प्लेट बना करके रखा है ऐसे ऐसे करके, बैठा दिमाग में ऐसे, ठीक है, इस तरह से करके रखा, और कह रहा है कि ए और बी के बीच में कितने CAPACITANCE बनेंगे, समझे बात को। अब सोच के देखो कि एन इक्वल स्पेस की है, तो बताओ मान लो कि अगर अब इसी सीन को देखो ध्यान से, कितने कैपेसिटर बन रहे हैं इसमें, अगर सिर्फ इतना ही रहता तो कितने प्लेट्स हैं, एक, दूसरा प्लेट है, तीसरा प्लेट है, चौथा प्लेट है, पांचवा प्लेट है, पाँच प्लेट है, कैपेसिटर कितना बन रहा है, एक, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, ठीक है।
सॉरी पाँच, ऐसे पाँच, यहाँ पर छः सात आठ नौ, नौ प्लेट है। और कैपेसिटर कितना बना देखो तो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ही प्लेट है हमारे पास नौ, बन रहा है कितना आठ, यानी कि अगर हमारे पास एन इक्वल स्पेस है तो एन में से एक कम कैपेसिटर बनेगा। बात समझ में आया कि नहीं आया? एन माइनस में वन सी इसमें आ जाएगा आंसर। कितने कैपेसिटर बनेंगे? एन माइनस में वन कैपेसिटर बन जाएंगे। बैठा दिमाग में, क्योंकि सबके सब पैरेलल है, इसमें सबके सब जुट गए सीधा। अरे सब तो पैरेलल ही है, सबका वोल्टेज सेम है भाई, एक के ऊपर एक ऐसे ऐसे करके है। समझ में आया? ओके, ये हमको बनाना चाहिए, ऑब्वियसली हम ही बना रहे हैं। सिक्स और थ्री, ये तो साफ कहोगे कि सर नाइन है, क्योंकि दोनों पैरेलल है, इसे जुड़ जाएगा। और नाइन और फोर पॉइंट फाइव के बीच का CAPACITANCE निकालना था, क्या लिखेंगे? Nine into four point five by nine plus में फोर पॉइंट फाइव, तो क्या हो गया four point five by thirteen point five, ये तो थ्री बार में कटेगा, ये हो गया हमारे पास थ्री माइक्रोफराड सी इक्विवेलेंट। और कह रहा है कि पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस इसका वोल्टेज, तो इसका वोल्टेज निकालने के लिए पहले हम चेक करते हैं चार्ज कितना सप्लाई हुआ, तो क्यू बराबर सी भी हो जाएगा, सी इक्वल टू कितना थ्री, और वोल्टेज कितना twelve, thirty six micro farad sorry micro coulomb इतना चार्ज सप्लाई किया गया है। तो वोल्टेज we बराबर क्या लिखो, Q by C, thirty six by four point five है ना, तो नाइन फाइव जा नाइन फोर जा फाइव टू जा टेन, यानी कि एट वोल्ट है ना। तो ये आ गया, सॉल्व करते हैं अच्छे से, अच्छे से करते हैं, रुको ध्यान से फिर से कर देते हैं। हाँ, तो यहाँ से अगर हम भी वोल्टेज लिखना चाहते हैं, V equal to क्या हो जाएगा, क्यू बाय सी। तो क्यू दिख रहा है हमारे पास थर्टी सिक्स और सी दिख रहा है हमको फोर पॉइंट फाइव, पॉइंट उड़ गया ऊपर में टेन, तो नाइन फाइव जा नाइन फोर जा, यहाँ से गया फोर्टी बाय फाइव यानी कि एट वोल्ट आंसर। अब ठीक है, ओके, ये हम क्यों कहते हैं। हाँ, across each of the two capacitor of capacitance one microfarad and the potential difference ten volt is applied, then positive plate of the one is connected to the negative. इसके भी सॉल्यूशन देखना गड़बड़ है, थोड़ा ध्यान समझना क्या कहना चाहता है कि एक कैपेसिटर है, ध्यान सुनना फिर से, across each of two capacitors of capacitance one microfarad, यानी कि मेरे पास दो कैपेसिटर है, दोनों ही बराबर वाले हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे समझ गया बात को, ऐसे। अच्छा, जब भी ऐसे करके एक प्लस वाला है ना, करा गया and 10 volt is applied, है ना, दोनों को हमने 10 वोल्ट यानी एक माइक्रोफराड है और 10 वोल्ट से इसको अप्लाई किए थे, 1 माइक्रोफराड है, इसको हमने 10 वोल्ट लगाया था, ठीक है। Then positive plate of 1 है ना, पहले वाले का पॉजिटिव प्लेट, इसका अगर प्लस प्लेट है ये और इसका ये माइनस प्लेट है हाँ, देखो ध्यान से, positive plate of 1 is connected to negative plate, यानी प्लस वाले को हमने माइनस से कनेक्ट कर दिया, एंड है ना यहाँ तक, and negative plate of 1 is connected to the positive plate, यानी कि निगेटिव वाले को फिर से हमने पॉजिटिव वाले से कनेक्ट कर दिया। तो क्या कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह का हो जाएगा, और क्योंकि दोनों का वोल्टेज भी बराबर है, दोनों का वोल्टेज बराबर है, तो देखो सीन क्या होने वाला है। तो प्लस वाला चार्ज है इसके पास, कितना चार्ज होगा सोच के देखो, तो इसके पास क्यू बराबर सी भी होगा क्या, यानी कि 10 माइक्रोकूलम तो होगा ही ये प्लस में, और यहाँ पर कितना होगा माइनस में 10 माइक्रोकूलम। अब इस हिस्से को थोड़ा ध्यान से देखो तो इस पर शुरुआत में चार्ज कितना है 0, देखो 10 और माइनस टेन जीरो जोड़ेगा 0, फाइनली क्या हो जाएगा 0, तो शुरुआत में 0 फाइनली भी 0। तो कह रहा है कि after the connect contact charge on each plate will be 0। समझ गए बात को, charge on each plate, each plate must be 0 after connecting them. बैठा दिमाग में, ये हो गया answer. Work done in placing a charge of इतना coulomb of a condenser of capacity 100 microfarad, तो, तो वर्क डन कितना हो जाएगा, कह रहा है कि work done in placing a charge of इतना coulomb on condenser of capacity इतना, ठीक है। तो वर्क बराबर क्या होता है क्यू भी नॉट, ठीक है, हाँ, वैसे हाफ ऑफ क्यू भी होता है, है ना, तो वो भी यूज कर सकते हैं। तो हाफ ऑफ, अरे एनर्जी याद है कैपेसिटी का, हाफ ऑफ सी भी का स्क्वायर होता है, तो यहाँ से भी यूज कर सकते थे, ठीक है। तो इसे यहाँ पर सी दिया है और चार्ज दिया, तो हम वो वाला यूज कर लेते हैं, है ना। तो V बराबर क्यू बाई सी हो जाएगा, तो अच्छा ठीक है, Q square by two C कर लेते हैं, Q square by two C ये वाला यूज कर लेते हैं। तो क्यू कितना दिख रहा है, एट इंटू टू माइनस में eighteen into eight into minus में एटीन बाय टू इंटू सी की जगह पे हंड्रेड माइक्रो फराड। क्या इसको सॉल्व कर लोगे? तो आई थिंक तुम लोग सॉल्व कर ही सकते हो ना। ये हो गया हमारे पास फोर, तो थर्टी टू दिख रहा है, आंसर हो जाएगा डी करेक्ट आंसर। समझ गए बात हो ना, ओके। अब 5 microfarad capacitor is charge to a potential difference of 800 volt. 5 microfarad का कैपेसिटर को चार्ज किया गया है 100 वोल्ट से and discharging through a condenser conductor, the energy given to the conductor during the discharge is. समझना पूरे कहानी को।
पूरा अच्छे से समझना। 5 microfarad capacitor is charge to a potential difference of 800 volt. एक 5 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है ये, और इसको हमने चार्ज किया गया 800 वोल्ट से, हमने इसको चार्ज कर दिया। इस पे चार्ज कितना होगा, Q बराबर सी बी, तो यहाँ एट इंटू फाइव फोर्टी है ना, हंड्रेड नहीं फोर थाउजेंड माइक्रोकूलम के आसपास में चार्ज तो होगा ही। And discharge through a conductor है ना, the energy given to the conductor during the discharge is. अब कंडक्टर से इसको, कंडक्टर समझते हो, इसको उठा करके हमने कंडक्टर से जोड़ दिया ऐसे करके, ठीक है, इसको ऐसे करके जोड़ दिया तो वो प्लस वाला सारा माइनस में घुस जाएगा। तो कह रहे हैं कि इस पूरे प्रोसेस के दौरान कितना एनर्जी रिड्यूस हो जाएगा। तो भाई जितना एनर्जी था इसके पास सबका सब निपट जाएगा, सब एनर्जी नहीं रहेगा। तो यू बराबर क्या होता है, हाफ सी बी स्क्वायर होता है ना, है ना। तो हाफ ऑफ कैपेसिटी तो दिख रहा है ना 5, और वोल्टेज दिख रहा है एट हंड्रेड इंटू एट हंड्रेड। बात समझ में आएगा नहीं आया? दो से हो गया यहाँ से 400, तो यहाँ से हो गया sixteen, one sixty, one two three four zero, ठीक है। तो कुछ ज़्यादा हो गया क्या? अच्छा मैक्रो भी है ना, इंटू माइनस में सिक्स, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि one point six joule. C is correct answer. Clear है बात? वो माइक्रो भी था ना, माइक्रोफैराड। बात समझना, एक कैपेसिटर था, उसको हमने 800 वोल्ट से चार्ज किया। चार्ज करने के बाद जो प्लस था और माइनस था, हमने दोनों को एक बाहर से कंडक्टिंग वायर से या बाहर से या अंदर से, जैसे भी तुमको कनेक्ट करना है, तो जैसे तुम कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट करोगे तो क्या हो जाएगा, जितना प्लस है जितना माइनस है, प्लस वाला सब माइनस में घुस जाएगा, या फिर चार्ज का फ्लो होगा कब से कहाँ से कहाँ, हाई से लो की तरफ, हाई से लो की तरफ, तो कितना था चार हज़ार माइक्रोकूलम, इधर होगा माइनस चार हज़ार, चार हज़ार वाला इधर से चलेगा और ये इधर से चलेगा, तो मिलकर जीरो पे आ जाएगा। तो बाद में चार्ज ही नहीं रहेगा, तो काहे का एनर्जी। तो शुरुआत में एनर्जी इतना है, बाद में एनर्जी जीरो हो गया, तो जो टोटल का टोटल एनर्जी इसी से ना सप्लाई हो गया 1.6 जूल। समझ में आया बात? अब आगे बढ़ते हैं। The energy required to a charge a parallel plate capacitor of condenser D वगैरह वगैरह लिखा है, और जो सिनेरियो दिख रहा है इसको देखने के बाद हमको तो एक ही चीज़ दिख रहा है, एनर्जी डेंसिटी। क्या दिख रहा है? एनर्जी डेंसिटी। यू बराबर क्या होता है, half of epsilon zero E का स्क्वायर। पढ़े हो, ये होता है एनर्जी डेंसिटी। क्या बोलते हैं इसको? एनर्जी डेंसिटी। ये पता होना चाहिए। तो हमको पता है कि एनर्जी रिक्वायर्ड, तो ये एनर्जी रिक्वायर्ड क्या होता है, एनर्जी डेंसिटी इंटू वॉल्यूम लिख देंगे। तो एनर्जी डेंसिटी दिख रहा है half of epsilon zero E का स्क्वायर इंटू वॉल्यूम कितना होता है, ए इंटू डी। तो I think C is correct answer but with half multiplication. थोड़ा सा यहाँ पर मिसप्रिंट हुआ है। बात समझ में आया? अब आगे बढ़ा जाए। ओके।
The potential energy of charge parallel plate capacitor is U naught, ठीक है। अच्छा, इसको लेकर के हम एक छोटा सा चीज हम बता देते हैं, ठीक है ना, तो सुनो ध्यान से। एक कैपेसिटर है, दो सीन समझना, एक कैपेसिटर है और इसको हमने बैटरी से कनेक्ट किया ऐसे, ठीक है, और तो इसका C है, चार्ज Q है या Q not है, और वोल्टेज है V naught, electric field है E not, E energy है U not, कर सकते हैं ये बात शुरुआत में। और बाद में क्या हुआ, इनिशियली था, और फाइनली क्या हो गया, हमने इसके ऊपर स्लैब को इंसर्ट करा, है ना, इसके अंदर में एक स्लैब डाल दिया ना, ऐसे करके डाइलेक्ट्रिक स्लैब डाल दिया इसमें, ठीक है, एक स्लैब इसमें इंसर्ट कर दिया। If a slab of dielectric constant K is inserted between the plate, ठीक है, ध्यान सुनना, और potential energy of a charged plate is U naught, शुरुआत में U naught दिया हुआ है। If a slab of dielectric constant K is inserted between the plate, then new potential energy will be, ठीक है, चार्ज कर लिया गया है, चार्ज जो हो चुका है अब उसमें हमने स्लैब डाल दिया, यानी कि बैटरी से कनेक्ट नहीं है अब ये पूरा सिस्टम। अब जैसे स्लैब डालोगे के वाला तो नया सी क्या मिलेगा, सी न्यू क्या मिलेगा, वो तो के टाइम्स बढ़ जाएगा ना, ये तो के सी हो जाएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जो ई न्यू मिलेगा वो कहोगे ई नॉट बाय के हो जाएगा। जो वोल्टेज न्यू मिलेगा वो भी तो V बराबर ई इंटू डी होता है, तो V नॉट बाय के हो जाएगा, वोल्टेज भी घट जाएगा। एनर्जी के बारे में क्या ख्याल है, तो एनर्जी बराबर क्या होता है, half of C V square होता है ना, तो सी कितना हो जाएगा, के सी इंटू we का स्क्वायर, तो वोल्टेज कितना, वी नॉट बाय के का होल स्क्वायर, ऐसा हो जाएगा क्या, तो half of K C into V naught का स्क्वायर बाय के का स्क्वायर, के सी के कट गया, तो half of C V naught का स्क्वायर बाय के, तो बेसिकली you बाय के हो गया न्यू वाला, तो U by K is correct answer है। तो एनर्जी के टाइम्स घट जाएगा। समझ में आया। अब इसमें दूसरा केस क्या हो सकता है, अगर बैटरी कनेक्ट रहते हुए ये चीज़ किया जाए तब वो सवाल तुम लोग बनाना अपने से, ठीक है। चलो अब ध्यान से सुनो, इस सवाल में क्या कह रहा है, two condenser C one and C two in the circuit as shown in figure, the potential of point A is V one and that of B is V two, है ना, the potential of D will be, ठीक है। यहाँ का वोल्टेज दिया हुआ वी वन, यहाँ का वोल्टेज दिया है वी टू, तो करेगी डी का वोल्टेज कितना होगा। टू कंडेंसर है C one C two are connected in figure, तो वोल्टेज ए इज वी वन, है ना, यहाँ का वोल्टेज वी वन दिया हुआ और वहाँ का वोल्टेज वी टू दिया हुआ है। एक बात बताओ, जब सीरीज में कनेक्टेड है तो चार्ज सबका सेम हो जाएगा, पहला तो थॉट यही आना चाहिए। तो इस पर अगर चार्ज प्लस क्यू है तो यहाँ पर माइनस में क्यू आएगा, यहाँ पर प्लस क्यू है तो यहाँ पर माइनस में क्यू आएगा। तो यहाँ इसका जो वोल्टेज होगा एज्यूम कर लेते हैं, यहाँ ये वी ए कर देते हैं, यहाँ पर वी बी कर देते हैं, ऐसा ऐसा कुछ होगा। तो यहाँ पर जो डी का वोल्टेज होगा, समझना ध्यान से, डी का जो वोल्टेज होगा, हम एक चीज़ कर सकते हैं क्या, के सी एल वगैरह लगा सकते हैं, है ना, या सॉरी के वी एल लगा सकते हैं यहाँ से। तो क्या लिखेंगे, वी वन है ना, हाई से लो की तरफ जाना है माइनस में क्यू बाय सी वन है ना, और यहाँ से मिलेगा is equal to V D मिलेगा। और यहाँ से क्या लिखेंगे, इधर से अगर हम इधर से लिखते हैं तो वी टू प्लस में Q by C two equal to V D, ठीक है, समझ रहे बात को। ये आ गया हमारे पास यहाँ से, ओके, पूछा है वी डी, ठीक है। तो काम करते हैं क्या, इसका चार्ज को उठा करके इसमें इंसर्ट कर देते हैं, मेरा काम बन जाएगा, बाय वन बाय वन कर लेते हैं, गेट वन फ्री मिलेगा। इस इक्वेशन से इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। बात समझ में आया, हम इधर से इधर जाएंगे तो हाई से लो की तरफ गए, वोल्टेज घट गया, इक्वल टू क्या मिला वी डी। अब बी से भी हम चले हैं इधर की तरफ, तो माइनस से प्लस की तरफ गए, इसमें वोल्टेज बढ़ गया, तो हमको मिला वी डी। और पूछा ही है वी डी, तो काम करते हैं इसका चार्ज को उठा करके इसमें इंसर्ट कर दे रहे हैं, ठीक है, तो भी सॉल्व हो जाएगा। हम थोड़ा सही से लिख लें क्या, ठीक है, क्योंकि जगह है नहीं मेरे पास, ठीक है, ज़्यादा कुछ, तो हम थोड़ा अच्छे से लिखते हैं इसको। यहाँ से क्या क्या लिखेंगे, वी वन माइनस में Q by C one equal to V D, तो यहाँ से हो जाएगा वी वन माइनस में V D equal to Q by C one, तो यहाँ से हो गया वी वन माइनस में V D into C one equal to Q, equation number one. और इधर से भी लिखते हैं, इधर से भी, या फिर इधर ही से लिखना स्टार्ट करते हैं, तो वी डी माइनस में Q by C two equal to V two हो गया, है ना। तो वी डी माइनस में क्यू की जगह पर लिख दें वी वन माइनस में V D into C one by C two equal to V two, और हमको निकालना वी डी, बाय वन कर लेते हैं तो गेट वन फ्री मिलेगा, तो V D into C two minus में V one C one, sorry C one minus में V D into C one equal to V two into C two, ये हो जाएगा क्या, इधर से भी चला गया इधर, हमको निकालना है वी डी, तो वी डी इक्वल टू क्या दिख रहा है, V two C two plus में V one C one by C one plus C two, हो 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 हो, सी इसका करेक्ट आंसर हमको साफ ये दिख रहा है, V two C two V one C one by C one plus C two, that's your correct answer. बात समझ, एक इसमें क्या लगाए यहाँ पर अप्लाई कर दिए के वी एल, जिसको समझ में नहीं आता है के वी एल, अगला चैप्टर देखना करंट वाला, उसमें पूरी की पूरी कहानी समझ में आएगी के वी एल कैसे काम कर रहा है। अच्छा तो कुछ जगह था बताओ हम क्या गड़बड़ कर दिए, ठीक है, अच्छा हाँ, एक बात हमें ये पता होना चाहिए, ये सवाल तो बहुत आसान है, ठीक है। तो कहना क्या चाह रहा है यहाँ पर, दो बात याद रखना कि अगर हम एक कैपेसिटर है और दूसरा कैपेसिटर है, कैपेसिटर सी वन है, इसका we one है, सी टू है, we to है, तो अगर कनेक्ट वगैरह करते हैं ऐसे करके तो जो हीट निकलता है वो होता है half of C one C two by C one plus one C two into V one minus V two का होल स्क्वायर, ठीक है। ये एकदम सीधा फॉर्मूला याद रखो, एक कैपेसिटर दूसरे कैपेसिटर को हम कनेक्ट किए तो इस तरह का रिजल्ट हमें सीधा याद रखना है ना, हीट का फॉर्मूला होता है ना, तो डिराइव वगैरह करोगे तो भी तो यही आएगा ना, तो ये याद रखना चाहिए तुम लोग को पता भी होगा। ये इनलास्टिक कोलिजन टाइप का फॉर्मूला बनता है, half of mu V approach का होल स्क्वायर, है ना। नोट चेक कर लेना अपने कॉपी में, सबके कॉपी में होगा ये वाला सवाल का यही फॉर्मूला, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो ये सवाल देखते हैं अब, ठीक है। तो इस सवाल में क्या कहानी कि टू आइडेंटिकल, अ, कैपेसिटर है हमारे पास, ठीक है। तो two identical capacitor, each of capacitors five microfarad है ना। तो दो कैपेसिटर है हमारे पास, एक है फाइव माइक्रोफैराड का और दूसरा भी है फाइव माइक्रोफैराड का। बात समझ में आया? और दोनों का जो वोल्टेज है वो हमको दिख रहा है टू थाउजेंड वोल्ट और इसका दिख रहा है वन थाउजेंड वोल्ट, है ना, लिखा हुआ टू किलो वोल्ट मतलब वन थाउजेंड और टू थाउजेंड। कह रहा है कि हमने their negative ends are connected together और पॉजिटिव को पॉजिटिव से कनेक्टेड, loss of energy of the system. तो हमको पता है हीट लॉस का फॉर्मूला क्या होता है, half of C one C two by C one plus C two और V one minus V two का होल स्क्वायर। तो हाफ ऑफ सी वन कितना दिख रहा है, five into five by five plus में फाइव, या माइक्रो में लिखा था इसने माइनस में सिक्स लिख दिया। भी अप्रोच क्या हो जाएगा, टू थाउजेंड माइनस में थाउजेंड का होल स्क्वायर। तो बेसिकली हो गया हाफ ऑफ, ये हो जाएगा क्या, five by two into minus में सिक्स इंटू यहाँ पर हो गया थाउजेंड इंटू थाउजेंड, ये तो कट गया, तो बेसिकली हो गया फाइव बाय फोर यानी कि one point two five joule. That's your correct answer. बात समझ आया, कोई दिक्कत? अब आगे बढ़ते हैं। The capacitor is charged by a battery, ठीक है, एक कैपेसिटर को चार्ज किया गया बैटरी से। The battery is removed and another identical uncharged capacitor connected in parallel. The total electrostatic energy of the resulting system is क्या हो जाएगा? समझना बात को, यहाँ पर क्या है कहानी, ठीक है। इस वाले में कहा क्या रहा है, यहाँ पर एक चार्ज है ना, एक कैपेसिटर को चार्ज किए है, ठीक है, सी को हमने चार्ज किया किसी भी से और बैटरी को हटा दिए और उसके बाद उसको आइडेंटिकल अनचार्ज कैपेसिटर से कनेक्ट कर दिया पैरेलल में, ऐसे सी वाले से। इसका चार्ज वगैरह नहीं था, शुरुआत में कुछ नहीं था। The total electrostatic energy of the resulting system अब क्या हो जाएगा सर? पहले तो अब क्या हो जाएगा बताओ? एज्यूम कर लो कि शुरुआत में भी था, है ना, ये इनिशियल सिस्टम था। फाइनली क्या हो जाएगा?
तो फाइनली क्या हो जाएगा, ये तो यही रहेगा, ये भी ऐसे हो जाएगा, ये सी है, ये भी सी है, और बाद में दोनों कॉमन पोटेंशियल वी नॉट हो जाएगा। अब इसका वोल्टेज हमको पता नहीं है, है ना। तो एक बात तो कह सकते हैं कि इसका जो शुरुआत में वोल्टेज अगर भी था, अब जो कॉमन वोल्टेज है उस वो दोनों का, क्योंकि कनेक्टेड तो कर दिया ना, तो कुछ ना कुछ चार्ज से इधर, इधर के सप्लाई हो जाएगा। तो इस पे कितना चार्ज था, पहले सी भी था, क्यू बराबर सी भी होता है ना, ये प्लस में सी भी हो जाएगा, यहाँ पर माइनस में सी भी हो जाएगा इस पे चार्ज। अब सीन क्या हो जाएगा, अब क्योंकि दोनों पे सेम चार्ज वगैरह आएंगे, यहाँ पर सी भी नॉट हो जाएगा, यहाँ पर भी सी भी नॉट हो जाएगा, ये प्लस में और ये माइनस में, तो ये भी प्लस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, इस पर भी सी we not हो जाएगा और इस पर भी सी we not हो जाएगा। बात समझ में आया? तो चार्ज का सीन क्या है, पहले पहले था सी भी, पहले क्या था, इनिशियली हम क्या लिख सकते हैं, सी भी पहले था, अब जो है सी we not plus में सी we not हो गया है, मतलब सिर्फ ऊपर वाले में पहले चार्ज था, अब दोनों में चार्ज दिख रहा है। तो हम कह सकते हैं क्या, सी से सी तो कट गया, तो we not का बेसिकली क्या आ गया, we by two आ गया, ठीक है। तो we not क्या हो गया, we by two. तब एनर्जी क्या हो जाएगा, तो half of C V naught का स्क्वायर प्लस में half of C V naught का स्क्वायर, क्योंकि दोनों कैपेसिटर पर अब वोल्टेज है, दोनों को हाफ सी we square करके ऐड कर लेंगे, तो बेसिकली हो गया सी we not का स्क्वायर, सी we not की जगह पे we by two का whole square, C V square by four हो जाएगा, है ना। तो यू, अब पहले एनर्जी कितना था, ये है न्यू वाला एनर्जी, है ना, ये न्यू एनर्जी है, और पहले कितना था you, half C we का स्क्वायर, सिर्फ इसी के पास एनर्जी था, इसके पास था ही नहीं। तो देखो ध्यान से क्या हो गया, you new जो है वो आधा हो गया, डिक्रीज कर गया ना वन बाय फोर से, वन बाय टू से, तो डिक्रीज बाय फैक्टर टू। अरे C V square by four है, वहाँ सी we square by two है, तो दो गुना कम हो गया ना। न्यूटन पर कूलम इलेक्ट्रिक फील्ड पता है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट न्यूटन पर कूलम, ई बराबर होता है ना फोर्स बाय क्यू, तो न्यूटन पर कूलम। आंसर में देखना वहां पर पोटेंशियल डाल दिया है, गलती है। अब proton release from the rest in the electric field starts moving toward the lower potential, है ना, या decreasing potential. Electron sorry proton है, प्रोटॉन है, सॉरी, हाँ प्रोटॉन यानी पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज उधर ही जाएगा जिधर की तरफ वोल्टेज घटेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जाएगा। और जैसे जैसे इलेक्ट्रिक, देखो ये रहा इलेक्ट्रिक फील्ड और ये रहा प्रोटॉन, तो इधर ही जाएगा ना, तो इलेक्ट्रिक डायरेक्शन वोल्टेज घट जाता है, तो डिक्रीजिंग पोटेंशियल में जाएगा। आगे समझ में ये, ये तो सीखे थे। Equipotential surface due to a point charge spherical, है ना, सिखाते पीछे इक्विपोटेंशियल सरफेस पॉइंट चार्ज के कारण स्फेरिकल बनेगा ऐसा।
ठीक है। Electrostatic potential energy stored when the dipole is placed in the electric field, the energy is maximum at, energy कब होगा मैक्सिमम? हम तीन चार कंडीशन के बारे में बात करते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी यू बराबर क्या बताया था, माइनस में पीई कॉस थीटा, ठीक है। तीन कंडीशन सोचो, अगर थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री हो जाए, थीटा का वैल्यू 90 डिग्री हो जाए, थीटा का वैल्यू 180 डिग्री हो जाए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यू बराबर माइनस पी हो जाएगा। यहाँ पर यू का वैल्यू जीरो होगा, यहाँ पर यू का वैल्यू सिर्फ पी होगा, तो यानी कि यही मैक्सिमम कंडीशन है, कॉस वन एटी का वैल्यू माइनस वन हो जाता है, ठीक है। यहाँ तक आ गया, ठीक। The dielectric induces in the external electric field which decrease the net electric field. The dielectric induces the external electric field which decrease the net electric field due to dipole moment. याद करो जब हम लोग डायलेक्ट्रिक्स पढ़ रहे थे, डायलेक्ट्रिक्स में जब डायलेक्ट्रिक स्लैब बनाते हैं तो उसके अंदर में क्या होता है, कुछ कुछ डायपोल मोमेंट बनने लगते हैं उल्टा ऐसा, है ना, बात समझा। तो डायपोल मोमेंट के कारण वहां पर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड घट जाता है, है ना, ये बात पता है ना, ओके। इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होता है, are closer in the region where electric field is compare to lower, है ना, will more crowded near sharp edge. Okay, ये ध्यान समझना, चलो ठीक है, ये मामला गड़बड़ है क्योंकि यहाँ पर इनकरेक्ट के बारे में पूछा है, तो ये भी सही है, ये भी सही है, ठीक है। देखो ध्यान से, ये तो पहला तो तुमको पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जहाँ पर नज़दीक है ना, जितना ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वहाँ पर क्राउडेड होगा, पहले बता चुके थे, ये तुमको पता है। लेकिन इस वाले शेप में, इस कंडीशन में देखो ध्यान से कहना क्या चाहता है कि अगर मान लो ये कंडक्टिंग बॉडी है, है ना, कुछ इस तरह का, जहाँ पर शार्प एज है, तो हम बताए थे कि शार्प एज के पास खूब ज़्यादा चार्ज होता है, और जब यहाँ पर खूब ज़्यादा चार्ज है as compare to this one, तो क्या कहोगे, यहाँ पर जो ये इक्विपोटेंशियल सरफेस बनेगा वो सरफेस यहाँ पर ज़्यादा क्राउडेड होगा, है ना, as compare to this one, है ना। तो यही लिखा है, will more crowded near sharp edges, will be more crowded near region of the large charge density. सोच के देखो, जहां पर लार्ज चार्ज डेंसिटी वहां पर खुला चार्ज भी है, तो यही तो सीन है, यानी कि दोनों तो सेम ही के बारे में बात कर रहा है, तो बी और सी तो सेम ही है। कह रहा है will always be equally spaced, एकदम नहीं है इक्वली स्पेस्ड। क्यों? क्योंकि हम पहले बता चुके हैं पॉजिटिव चार्ज के कारण ही दिखाए थे, कहीं पर क्लोज फिर धीरे धीरे करके सेपरेट हो गया ज़्यादा, है ना, तो ये तो गलत है, तो D is correct answer, sorry D गलत है, मतलब इसका आंसर डी होगा। समझ गए? नहीं आया, ओके, डी गलत है। आगे देखते हैं, कह रहा है कि S one at any point inside the sphere electric field intensity is zero, ठीक है, अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, ठीक है, अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, तो हमको पता है कि वोल्टेज कांस्टेंट होने वाला है, जिसका वैल्यू इसने 100 वोल्ट कहा है, है ना, अंदर में चार्ज कंडक्टर को वोल्टेज दिया 100 वोल्ट। कह रहा है कि एस टू सेम है, कह रहा है कि कौन सा सही है। अच्छा याद करो, हम लोगों ने एक बात सीखा था कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो माइनस में D V by D R होता है, पढ़े थे ये बात। तो हम क्या बोले थे, अगर भी कांस्टेंट है तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, इन पढ़े थे, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो तभी होगा जबकि वोल्टेज कांस्टेंट होगा। तो यानी कि ये जो कॉम्बिनेशन बनाया है कि कह रहा है कि एस वन ट्रू है और S two is also true and S one is the cause of S two, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो इसीलिए है क्योंकि वोल्टेज वहां पर कांस्टेंट है। This is the correct answer, ठीक है, क्योंकि डी वाले में स्क्रीन में क्या है कि एस वन और एस टू दोनों करेक्ट है, लेकिन सेकेंड का कॉज फर्स्ट नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड कहीं जीरो तो हो सकता है कि चार्ज ही ना हो, तो वोल्टेज कांस्टेंट होने कोई सीन तो बनेगा नहीं, है ना। आगे समझ में। और ये तो सबसे इजी सवाल था, देखो ध्यान से क्या है कहानी कि ये है हमारा डायपोल, देखो माइनस से प्लस की तरफ डायपोल दिख रहा है, तो यहाँ पर बताओ पोटेंशियल क्या हो जाएगा, डायपोल कारण क्या है पूछ रहा है जी, ELECTRICPOTENTIAL at different points. तो भी का वैल्यू क्या होता है, K P cos theta by R का स्क्वायर, है ना। तो बता दो we one के जगह पे, we one क्या जगह पे, यहाँ पर सेम जगह पर है, तो के पी बाय आर का स्क्वायर जाएगा ना, कॉस जीरो जीरो डिग्री, ये फोर्टी फाइव डिग्री पर, यानी कि we three का वैल्यू क्या जाएगा, के पी बाय आर का square into one by root two. V four का वैल्यू क्या जाएगा, इक्वेटर पर जीरो और भी इधर की तरफ टू, we to का वैल्यू क्या जाएगा, माइनस होगा ना, क्योंकि कॉस वन एटी डिग्री लिखेंगे, तो के पी बाय आर का स्क्वायर लेकिन निगेटिव में, ठीक है, कोई दिक्कत है तो ये आ गया आंसर। अच्छा चलो चार को इसमें ऑप्शन भी होगा वो मैच करवाने वाला, वो मैच करवा लेना, इसका मैचिंग वाला कंडीशन होगा, है ना, भूल गए डालना इसमें, चेक कर लेना मिल जाएगा, नहीं तो होगा तो हम पीडीएफ में डाल देंगे डिस्क्रिप्शन वाले में, ठीक है। तो a parallel plate capacitor is charged by a battery. When it is disconnected, the dielectric slab is then inserted to fill the space between the plate. अब भी तुरंत बताएं पूरा सवाल, है ना, ये डायलेक्ट्रिक डाले थे तो क्या क्या हुआ था, अभी नहीं यहाँ पर बताए थे एक सवाल, देखो हाँ ये वाला कहाँ गया ये, ठीक है, तो क्या क्या कैसे कैसे घटा बढ़ा था ये हमको पता है, चलो हम फिर से देख लेते हैं इसको।
सॉरी, कह रहा है कि पैरेलल खत्म हो गया सवाल, ठीक है, तो खुशी मत मनाना, ध्यान सुनो। कह रहा है कि जैसे डायइलेक्ट्रिक स्लैब इंसर्ट किए हैं तो सी क्या हो जाएगा, वो तो के टाइम से बढ़ जाएगा, तो कैपेसिटर सो तो capacitor increases by factor K, यानी ए का हो गया हमारा क्यू, तो ए का हो गया हमारा, सॉरी क्या लिख दिया हम, चार्ज यहाँ लिखा है रे, गड़बड़ा देंगे हमें तो। हाँ, CAPACITANCE जो है उसका, हाँ, CAPACITANCE जो है इंक्रीज कर जाएगा ना, तो ये हो गया डी का क्यू, तो डी का क्यू तो सभी में है, छी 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 छी, अच्छा चलो ठीक है, और देखते हैं। हाँ, एनर्जी स्टोर का सीन क्या था, एनर्जी स्टोर घट गया था, है ना, तो डिक्रीजेज बाय फैक्टर, यानी डी का पी, सॉरी सी का पी, सी का पी दो गो में है। अच्छा एक और देखो, अच्छा P intensity of electric field, electric field भी घट गया था, याद है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी घट गया था, यानी कि बी का भी पी हो गया यहाँ से, और बचा चार्ज। चार्ज क्या होगा सोच के देखो, सबसे पहले कैपेसिटर था, ध्यान समझना, इसको बैटरी से कनेक्ट किए थे, बाद में क्या किए, इसको स्लैब डाल दिए, इसमें स्लैब जैसे डालेंगे तो कैपेसिटी बढ़ गया, और बैटरी लगाए नहीं है तो कैपेसिटी बढ़ गया है, और वोल्टेज का सीन क्या हो जाएगा, कुछ चार्ज अब धीरे धीरे करके इसमें, बात नहीं समझ आया, कैपेसिटी इसमें बढ़ गया, तो जितना चार्ज पहले था उतना ना रह जाएगा अभी भी, क्योंकि चार्ज देने का कोई सोर्स है ही नहीं है अब इसके पास ना, बैटरी तो है नहीं जो कि चार्ज को देगा, तो चार्ज जो है रिमेन सेम रह जाएगा, यानी ए का आर हो जाएगा, तो ए का हो गया आर, जो कि सब में मैच कर रहा है, यानी साफ साफ दिख रहा है कि बी करेक्ट आंसर दिख रहा है ना, ठीक है, ये हो गया आंसर। तो हो गया खत्म सारे के सारे सवाल, घर में बैठो और मजे से बनाओ, है ना। नेक्स्ट चैप्टर का आ जाएगा करंट इलेक्ट्रिसिटी का नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट पहले तो माइंड मैप एंड then फिर उसका सॉल्यूशन, ठीक है। दोस्तों शेयर करो, है ना, खुद ही नहीं पढ़ो, फैलाओ, ठीक है, बाय।